Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the Daily Hindu News and Editorial Analysis of 22nd of December 2023. तो गाइस आज है तारीख 22 दिसंबर 2023 और है फ्राइडे। देखेंगे आज के The Hindu कंप्लीट Newspaper को। कंप्लीट Newspaper को एनालाइज करेंगे, बट लेक्चर में आगे बढ़ने से पहले अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ चाहिए तो क्या करना है, सबसे पहले डाउनलोड करना है टेलीग्राम। वहां पे जाके सर्च बॉक्स में टाइप करना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हो। और अगर आप मेरे साथ में पर्सनली जुड़ना चाहते हो तो इंस्टाग्राम पर भी जा सकते हो। वहाँ पे जाके फिर से लिखना है Deepak Yadav Education, मेरा प्रोफाइल मिलेगा जहाँ पे ऑलरेडी 14,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। नाउ हमेशा की तरह हम लोग अपने लेक्चर को एक मैप के क्वेश्चन के साथ स्टार्ट करेंगे। तो आज आप सभी को मैप में जाकर देखना है वाल्मीकि टाइगर रिजर्व को, कहाँ पर है ये एग्जैक्टली लोकेटेड। इसको अच्छे से मैप में देखना, then उसके बाद आकर नीचे कमेंट सेक्शन में टाइप करना, जिससे कि आप लोग इसको लंबे समय तक याद रख पाओगे। साथ ही साथ एक क्वेश्चन सॉल्व करेंगे जो कि UPSC प्रीवियस ईयर साल 2010 के प्रीलिम्स में पूछा गया था। डेली बेसिस पे हम लोग यहाँ पर एक प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी सॉल्व करते हैं। क्वेश्चन क्या बोलता है, नीचे ऑप्शन के अंदर चार अलग अलग फसलों के नाम दिए गए हैं, इनमें से कौन सी एक ऐसी फसल है जिसको हम उगाते हैं इथेनॉल के लिए। Option number A jatropha, option number B maize, option number C pongamia या फिर ऑप्शन नंबर डी सनफ्लावर। तो इसका सही आंसर सभी को नीचे कमेंट सेक्शन में देना है। एटलीस्ट सभी को इसमें पार्टिसिपेट करना है, जैसे मैं आप लोगों से डेली बेसिस पे बोलता हूं। बाय the way इसका जो करेक्ट आंसर है वो मैंने आपको टेलीग्राम पर प्रोवाइड करवा दिया है, वहां से भी आप इसको चेकआउट कर सकते हो। और अगर वहां पर आंसर नहीं मिलता है तो भी कोई परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वीडियो के लास्ट में इसके करेक्ट आंसर का डिस्कशन हम लोग करेंगे। तो चलो शुभ आरंभ करते हैं और चलते हैं सबसे पहले थंबनेल वाले इंपॉर्टेंट आर्टिकल की तरफ। तो दोस्तों आपने बहुत सारे न्यूज़ आर्टिकल्स देखे होंगे, पढ़े होंगे या सुन भी लिया होगा बहुत सारे वीडियोस के अंदर कि जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है इसने भारत को एक चेतावनी दी है कि हमारा जो उधार है वो लगातार बढ़ता हुआ चले जा रहा है और गवर्नमेंट का जो कह सकते हो कि डेट टू जीडीपी रेशियो है वो बहुत तेज़ी से इंक्रीज हो रहा है, जो कि आने वाले समय पर एक चिंता का विषय बन सकता है। कहोगे क्या है मैटर, क्या है डेट टू जीडीपी? मतलब यह है कि देखो आपका जो टोटल जीडीपी है यानी कि जो टोटल एनुअल इकोनॉमी आपको देखने को मिलेगी उसको लेकर बेसिकली जो उधार है वो किस लेवल पर है। जैसे आज के समय पर अगर हम बात करेंगे तो जैसे 100% जीडीपी है तो 100% में से 81% तो उधार भारत के ऊपर है, भारत के ऊपर कर्ज है। और कहीं ना कहीं आईएमएफ ने यहाँ पर ये चेतावनी दी है, ये कर्ज लगातार इंक्रीज हो रहा है और जो इकोनॉमी है वो जीडीपी है वो बढ़ तो रही है लेकिन इतनी तेजी से नहीं बढ़ रही है कि इस कर्ज को टक्कर दे सके। समझ गए? तो कर्ज ज़्यादा तेजी से बढ़ रहा है, जीडीपी थोड़ा धीमी गति से बढ़ रही है। तो इस वजह से कर्ज ऐसा इंक्रीज हो रहा है कि आने वाले समय पर हमारे टोटल जीडीपी को लेकर, यानी जितनी हमारी जीडीपी है उतना ही टोटल कर्ज हो सकता है। 100% जीडीपी तो 100% कर्ज हो जाएगा, ऐसा यहाँ पर इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने बोला है।
और कहीं ना कहीं दोस्तों हमें इसको लेकर एक सुधार करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ में आईएमएफ ने यह भी मेंशन कर रखा है कि अगर आप आज के हिसाब से एक समय और पूरा अगर अंदाज़ा देखते हो तो आने वाले समय पर मार्च 2024 तक इंडिया का जो टोटल कर्ज होगा वो 1,70,000 करोड़ से भी ज़्यादा का हो सकता है। ये बात यहाँ पर दोस्तों मेंशन की जा रही है, जिस वजह से ये कल जो आर्टिकल है पूरे दिन भर अलग-अलग न्यूज़ मीडिया के अंदर में कवर किया जा रहा था। तो इसके बारे में पढ़ना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। क्या है पूरा मामला ये हमने समझा, लेकिन यहीं पर एक बात और बोली जाती है। भारत का ये जो डेट टू जीडीपी रेशियो है, जैसे मैंने बोला अभी 81 या 81.3% के आसपास है, ये आने वाले समय पर 2025 तक बढ़कर 82 या 83% पहुंच जाएगा। फिर उसके बाद जाकर ये थोड़ा-थोड़ा गिरना शुरू होगा। लेकिन अभी आने वाला जो कुछ साल हैं वो चिंताजनक हो सकते हैं, वहाँ पे कर्ज और ज़्यादा बढ़ सकता है। और इस कर्ज को कंट्रोल करने का सोल्यूशन यही है कि हमें अपनी जीडीपी के ऊपर काम करना होगा, हमें अपनी जीडीपी को ज़्यादा तेज़ी से ग्रो करना होगा, जिससे जो ये डेट है ये पीछे रह जाए। आज के समय पर ये उल्टा है, जीडीपी कम तेज़ी से ग्रो कर रही है और जो कर्ज है वो ज़्यादा तेज़ी से ग्रो कर रहा है। और यहाँ पर आईएमएफ ने एक रीज़न भी मेंशन कर रखा है, और मैं आपको बताऊं गवर्नमेंट ने भी एक रीज़न बता रखा है। रीज़न यह है कि अगर आप लोग दोस्तों कोविड नाइन्टीन का समय देखते हो, ठीक है, 2019 या 2019 से पहले का समय अगर आप देखोगे तो उस समय पर जो हमारा ये डेट टू जीडीपी रेशियो है वो पता है लगभग कह सकते हो कि 75% के आसपास था, 75% के आसपास, जो कि अभी यहाँ पर 2023-24 में हम देख रहे हैं कि 81% पहुंच चुका है। रीज़न क्या है कि कोविड नाइन्टीन के समय पर जब लॉकडाउन लगा तो बहुत सारे जो चीज़ें हैं वो यहाँ पे सरकार को परचेज करनी थी, बहुत सारी चीज़ों के ऊपर पैसा खर्चना था, तो उसके वजह से बहुत सारा कर्ज लिया गया और वो जो डेट है दोस्तों वो बढ़ता चला गया, बढ़ता चला गया और अब जाकर वो 81% लगभग हो चुका है हमारे जीडीपी का। तो इसको ही कंट्रोल करने की आवश्यकता है, ये आईएमएफ ने मेंशन किया। क्या है आईएमएफ ज़रा ये भी जान लेते हैं, क्योंकि दोस्तों ये तो केवल न्यूज़ आर्टिकल है, एग्जाम के लिए इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है भी नहीं और यहाँ से कुछ क्वेश्चन बनेगा भी नहीं। अगर कुछ क्वेश्चन बना तो आपने देखो, ऑब्वियस सी बात है, ज़रूरी नहीं है कि क्वेश्चन बनने के लिए आर्टिकल पढ़ रहे हैं, ये आर्टिकल अवेयरनेस के लिए भी ज़रूरी है, हमारे देश की बात हो रही है यहाँ पर। और दूसरी चीज़ अगर हम बात करेंगे तो एक एस्पेक्ट यहाँ से अगर हम एग्जाम के लिए देखें भी तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ निकलती है इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड, आईएमएफ क्या है, very very important topic. International monetary fund नाम की जो ये बॉडी है दोस्तों, इसको बनाया गया था वर्ल्ड बैंक के साथ में ही, सेकेंड वर्ल्ड वॉर के बाद में इसको तैयार किया गया। और इसको इसलिए बनाया गया ताकि जो वर्ल्ड वॉर हुआ था उसके बाद जो कंट्रीज़ में बुरे हालात थे उन चीज़ों को वापस से ठीक करना। और ये जो दो ऑर्गेनाइजेशन थी आईएमएफ और वर्ल्ड बैंक, इन दोनों को सेटअप एक साथ ही किया था। ब्रेटन वुड्स के अंदर एक कॉन्फ्रेंस चल रही थी यूएस में, उस दौरान यहाँ पे इनको बनाया गया, ठीक है। इस वजह से क्योंकि इन दोनों को एक ही इवेंट में बनाया गया, इस वजह से इनको ब्रेटन वुड्स ट्विंस के नाम से भी जानते हैं।
ये जो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड है दोस्तों, ये गवर्न की जाती है लगभग 190 से ज़्यादा कंट्रीज़ के थ्रू, यानी दुनिया भर की कंट्रीज़ आईएमएफ के मेंबर्स हैं। हाँ बिल्कुल, भारत भी इसका मेंबर है। इवन भारत ने तो देश की आज़ादी से पहले ही यहाँ पर इसको ज्वाइन कर लिया था। इंडिया ने आईएमएफ को 27 दिसंबर 1945 में ज्वाइन कर रखा है। इसके पर्पस की बात करेंगे तो पर्पस आप समझ ही चुके हो। उसका मेन पर्पस यही है कि कोई भी कंट्री है उसको अगर सपोर्ट चाहिए तो वो एक मॉनेटरी सपोर्ट प्रोवाइड करवाने का काम करता है ये इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड। इतना ही नहीं दोस्तों, आईएमएफ दो रिपोर्ट्स भी पब्लिश करता है। दोनों रिपोर्ट्स के बारे में ध्यान रखना है। एक रिपोर्ट का नाम है ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट और सेकंड का नाम है वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक। दोनों आईएमएफ पब्लिश करता है। कहोगे इस कंटेंट का क्या लेना देना, जरा ये देखो। UPSC ने सवाल पूछा 2016 के अंदर। सवाल क्या था? ग्लोबल फाइनेंशियल स्टेबिलिटी रिपोर्ट कौन तैयार करता है? डायरेक्ट क्वेश्चन यहां से आ गया। तो कौन तैयार करता है ये? इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड यानी आईएमएफ तैयार करता है। समझ गए? इस वजह से टॉपिक इंपॉर्टेंट था। हो सकता है कि आगे पूछ लिया जाए वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक वाली रिपोर्ट कौन पब्लिश करता है, तो ये भी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ही पब्लिश करता है। क्लियर? चलिए आते हैं उसके बाद में नेक्स्ट आर्टिकल पर। अच्छा, अगले आर्टिकल पर बढ़ने से पहले एक बात और, एक इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। अगर आप लोग हमारे पेड ग्रुप्स को ज्वाइन करना चाहते हो दोस्तों, आपके पास में एक बढ़िया मौका है इसको ज्वाइन करने का। यहाँ पर करंट नोट्स के पीडीएफ वगैरह प्रोवाइड करवाए जाते हैं। जैसे अभी हमने आर्टिकल डिस्कस किया ना, इस आर्टिकल में ज़्यादा इंपॉर्टेंट बैकग्राउंड डेटा, ऐसी आपको रेडीमेड नोट्स, सारी चीज़ें प्रोवाइड करवाई जाती हैं इस ग्रुप के अंदर में। यानी आपने कुछ लिखने वगैरह की ज़रूरत नहीं है इस वीडियो से, क्योंकि इस पूरे क्लास के जो ई नोट्स आपने मिलने हैं वो एक पीडीएफ के फॉर्म में मिलेंगे। हिंदी इंग्लिश दोनों भाषाओं में होगा वो पीडीएफ, प्लस वो पीडीएफ प्रिंटेबल फॉर्म में होगा। चाहो तो आप प्रिंट आउट वगैरह भी उसका निकलवा सकते हो। ये इसमें ढेर सारे बेनिफिट्स हैं। और दोस्तों ये सारा का सारा कंटेंट आपका उस ग्रुप में सिक्योर रहेगा, डेट वाइज कंटेंट पड़ा रहेगा। किसी भी तारीख का आप ये जो पीडीएफ है ओपन कीजिए, पढ़िए, डिलीट कर दीजिए, कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। आपके पास में अगर स्टोरेज का इशू है कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है कि आप कितना कंटेंट स्टोर कर सकते हो, है ना। तो स्टोरेज का इशू आने लगता है। उस सारी प्रॉब्लम का सोल्यूशन एकमात्र यही है, आप इस ग्रुप में सारा कंटेंट सिक्योर करके रख सकते हो। और ऐसा नहीं कि आज अगर आप ग्रुप ज्वाइन करोगे तो आज से मिलना शुरू होगा पीडीएफ, नहीं, आज अगर आप ज्वाइन करते हो तो आपको पुराने पीडीएफ्स भी उसमें मिल जाते हैं, उसका एक्सेस भी आपके पास में होगा। ठीक है। बाकी दोस्तों इस ग्रुप को ज्वाइन करने का जो फी पेमेंट है वो बहुत ही मिनिमम है, just 499 for the life time access. यानी कि जब तक आपका सिलेक्शन ना हो जाए तब तक आप 499 में इस ग्रुप को ज्वाइन करके रख सकते हो। और ज्वाइन करना चाहते हो तो करना क्या है, व्हाट्सएप पर जाना, यहाँ पर आपको एक नंबर दिया गया है eight five three four eight seven double three six eight. इस नंबर पर मैसेज कर देना कि हाँ I want to join this group या मैं इंटरेस्टेड हूँ। इस प्रकार का कोई मैसेज कर दोगे आपको वहाँ पर रिप्लाई मिलेगा, पेमेंट का प्रोसेस बताया जाएगा और पेमेंट के प्रोसेस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपको डेमो वीडियो का लिंक भी मिलेगा। आप पूरे डेमो वीडियो को अच्छे से चेक कर लेना, अपने आप को सेटिस्फाई कर लेना, उसके बाद जाकर इन्वेस्टमेंट करना। ये सारे ऑप्शंस आपके पास में खुले हुए हैं।
ये एक छोटा सा अमाउंट है जो आप इधर उधर स्पेंड कर देते होंगे, ठीक है। ये अमाउंट आपका एक इन्वेस्टमेंट रहने वाला है गारंटी के साथ में। कुछ दिन बाद आपको लगेगा कि यार मेरा जो अमाउंट है वो रिकवर हो चुका है, लेकिन आपको बेनिफिट्स लंबे समय तक मिलते रहेंगे। चलिए आर्टिकल नंबर सेकंड, आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर वन पर ये आर्टिकल प्रेजेंट है, जिसको हम जीएस पेपर नंबर थ्री एनवायरनमेंट से लिंक करेंगे। क्या बात की जा रही है? रिसेंटली आपको पता होगा तमिलनाडु के अंदर में एक ऑयल स्पिल का केस निकल कर आया था। वहां पर आ, पानी के अंदर में जो ये तेल होता है वो तेल फैल चुका था और उस तेल फैलने की वजह से वहाँ पे उस पानी में प्रेजेंट जो मछलियाँ वगैरह हैं उनकी जान जाने लगती है, है ना। जो ऑयल स्पिल जो उसको बोलते हैं, मतलब हिंदी में इसको तेल रिसाव बोला जाता है शायद, है ना। तो ये जो ऑयल स्पिल है दोस्तों, कई बार अलग अलग कारण की वजह से देखने को मिलता है। समुद्र में कई बार जहाज़ में कोई प्रॉब्लम आ गई या जहाज़ का कोई मतलब कोई दिक्कत आ गई या कुछ और इश्यूज आए, तो उसकी वजह से वहाँ से फैल तेल फैलना शुरू हो जाता है, तेल निकलना शुरू हो जाता है और फिर वो समुद्र में पूरी तरह से तेल तेल फैल जाता है। और ये तेल अगर समुद्र में फैल गया तो इससे बहुत बड़ा डिज़ास्टर होता है हमारे एनवायरनमेंट को, खासकर वहाँ पे जो प्रेजेंट मैरीन एनिमल्स हैं, जो समुद्र में पाए जाने वाले जानवर हैं स्पेशली, उनको भी सबसे बड़ा खतरा यहाँ पर होता है। समझ गए? तो अभी रिसेंटली यहाँ पर जो ये ऑयल स्पिल का केस निकल कर आया तमिलनाडु से दोस्तों, उसके बाद कई सारी जो यहाँ पर कह सकते हो कि बर्ड्स हैं, उन बर्ड्स ने प्रॉब्लम फेस की है। तो अभी हाल ही में क्या किया जा रहा है, इन बर्ड्स के लिए खाने का जुगाड़ बनाया जा रहा है, ठीक है। तो ये जो बर्ड्स हैं दोस्तों, इनके लिए यहाँ पर एक पूरा नेट तैयार किया जा रहा है ताकि इनको प्रॉपरली खाने को, जो खाना है वो प्रोवाइड करवाया जा सके बिना किसी इशू के, क्योंकि कहीं ना कहीं इनके ऊपर भी एक असर पड़ता हुआ नज़र आया है। ये बात यहाँ पर मेंशन की जा रही है, ठीक है। तो हुआ क्या था, मनाली के अंदर इंडस्ट्री से एक ऑयल स्पिल का केस देखने को मिला। वहाँ से तेल बहा, जो कि कहीं ना कहीं आज के समय पर जो हमारा एनोरे क्रीक नाम की जगह है उसमें ये तेल फैला, जिसकी वजह से जो बर्ड की पॉपुलेशन है वो थोड़ी सी कम भी हो चुकी है। तो बची कुची पॉपुलेशन की प्रोटेक्शन के ऊपर में ध्यान दिया जा रहा है, ठीक है। तो ये तो हमारी हो गई न्यूज़, लेकिन मैं आपको बता दूं गारंटी के साथ में जो न्यूज़ है हमारे एग्जाम के लिए एक परसेंट भी इंपॉर्टेंट नहीं है। तो करना क्या है हमें, हमें एग्जाम के लिए ये देखना होगा इस आर्टिकल में से क्या निकल रहा है जो हम सिलेबस से लिंक कर सकें। हम ये निकाल सकते हैं कि भैया इस आर्टिकल से ऑयल स्पिल का केस आ रहा है, ये ऑयल स्पिल क्या होता है इसके बारे में जानना। अब यहीं हिसाब से क्वेश्चन बन सकते हैं, ऑयल स्पिल के पीछे के मेन कारण, इसके कॉजेस क्या हो सकते हैं, इसका इम्पैक्ट क्या हो सकता है और एट द लास्ट इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है। ऐसे आपने हर एक टॉपिक को जो न्यूज़ में है उसकी सारी चीज़ों को बांटना है। अब कोई और टॉपिक है मान लो, तो उसके एडवांटेजेस, डिसएडवांटेजेस और उसका सोल्यूशन वे फॉरवर्ड। तो ये सारी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करवाने की कोशिश करता हूँ। तो ऑयल स्पिल के ऊपर मैं इतना जोर इसलिए दे रहा हूँ क्योंकि इस साल 2023 की बात कर रहा हूँ दोस्तों, मैं 2023 में मेंस के अंदर ऑयल स्पिल को लेकर UPSC ने डायरेक्टली सवाल पूछा हुआ है।
तो अब पहले हम शुरुआत करते हैं अपने डिस्कशन की। क्या होता है ऑयल स्पिल, इसके बारे में सारे एस्पेक्ट्स डिस्कस करेंगे, फिर लास्ट में क्वेश्चन दूंगा, चाहो तो आप अटेम्प्ट करना, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो ऑयल स्पिल का मतलब जब अनकंट्रोल्ड वे में जो कच्चा तेल है या फ्यूल है वो एकदम से रिलीज होना स्टार्ट हो जाए हमारे एनवायरनमेंट में, स्पेशली यहाँ पर मतलब एनवायरनमेंट में कहीं पर भी हो जाए, वो हमारे ज़मीन को पल्यूट कर सकता है, हवा को पल्यूट कर सकता है, वाटर को पल्यूट कर सकता है। लेकिन ज़्यादातर ऑयल स्पिल्स के केसेस हमारे वाटर में ही नज़र आते हैं, ठीक है, समुद्र में ज़्यादातर यहाँ पर ये केसेस नज़र आते हैं, समझ गए। और जो समुद्र में नज़र आते हैं वो ज़्यादातर यहाँ पर उसके लिए हम ओशनिक ऑयल स्पिल का जो टर्म है वो यूज़ करते हैं। अब जब बात आती है ऑयल स्पिल की तो उसके पीछे के मेन कारण क्या हो सकते हैं? कई सारे कारण हो सकते हैं भाई। एक एनवायरमेंटल प्रॉब्लम हो सकती है, वो एक मेन कारण हो सकता है, है ना। जो बड़े बड़े जहाज़ यहाँ पे तेल के जो ड्रम होते हैं उनको लेकर जा रहे होते हैं इधर से उधर, है ना, उस समय पर कोई भी एक्सीडेंट हो सकता है जिसकी वजह से यहाँ पर ऑयल स्पिल्स हो सकते हैं सभी जगह पर, समझ गए। लेकिन जब ऑयल स्पिल होता है तो उसका इम्पैक्ट बहुत भयानक पड़ता है। क्या असर पड़ता है इसका? पहला असर है एनवायरमेंटल इम्पैक्ट, एनवायरमेंट के ऊपर असर पड़ता है। जो इंडिजीनियस पीपल हैं, क्योंकि अब सपोज मान लो ये जो एरिया है ये किनारे, तट के किनारे का रीजन है, अब यहीं पर मान लो अगर कोई ऑयल स्पिल का केस आ जाए तो पूरी तरह से यहाँ पर समुद्र में ये तेल फैल जाएगा। तो इसके रीजन के आसपास रहने वाले जो लोग हैं उनकी हेल्थ के ऊपर इम्पैक्ट पड़ेगा नहीं पड़ेगा? कई सारे लोग यहाँ पर ये समुद्र से कुछ फूड आता है, सी फूड आता है, उसको पका के खाते हैं, उस पर जीवित रहते हैं, तो वो कहीं ना कहीं यहाँ पर जो सी फूड है वो उनको मिल नहीं पाएगा प्रॉपरली, या सी फूड ख़राब हो चुका होगा और वो उसको कंज्यूम कर लेंगे तो कहीं ना कहीं उससे हेल्थ हैजर्ड्स हो सकते हैं। तो पहला तो एनवायरमेंटल इम्पैक्ट पड़ेगा। सेकंड है हार्मफुल टू एक्वेटिक लाइफ। जो ये ऑयल है, ऑब्वियस सी बात है, जब ये किसी समुद्र के ऊपर फैलेगा तो उसके अंदर जो एक्वेटिक लाइफ है, ये बर्ड्स वगैरह हैं, ये आप देख पाओगे उनके हालात कुछ ऐसे हो जाएंगे और इनकी मृत्यु हो सकती है इन सभी बर्ड्स की या और जो पानी के नीचे प्रेजेंट एनिमल्स हैं उनकी, ठीक है। क्यों? क्योंकि दोस्तों यहाँ पे क्या होगा कि अब ना इनके पास में अच्छे से सनलाइट नहीं पहुंच पाएगी, क्योंकि जो ये ऑयल है वो कहीं ना कहीं सनलाइट का जो पूरा आप कह सकते हो एक्सेस है उसको कट डाउन करेगा। तो सफिशिएंट अमाउंट में सनलाइट इनके पास में नहीं पहुंच पा रही होगी, जो ऑक्सीजन का लेवल है वो कम होता चले जा रहा होगा इनके बॉडी के अंदर में, जिस वजह से कहीं ना कहीं इनकी जान चली जाती है। फिर एक और इंपैक्ट पड़ सकता है, वो है हाइपोथर्मिया। जो कच्चा तेल होता है ये कहीं ना कहीं इसके अंदर में वाटर प्रूफिंग प्रॉपर्टीज होती हैं। आप अगर तेल और पानी को मिलाकर देखो मिल जाएगा? नहीं मिलेगा। आप सपोज ये पानी है, इसमें तेल गिरा दो तो वो तेल ऊपर अलग अलग होकर तैरने लगेगा। इसमें वाटर प्रूफिंग प्रॉपर्टीज यहाँ पर हमको दोस्तों देखने को मिलती हैं। और वाटर प्रूफिंग प्रॉपर्टीज, सॉरी, जो हमारी बर्ड्स होती हैं, है ना, जो हमारी चिड़िया होती हैं, वो जो पानी में भी प्रेजेंट रहती हैं, डक्स वगैरह हो गई, इनके जो फेदर आप देख पाओगे ये भी वाटर प्रूफ होते हैं।
लेकिन ये जो वाटरप्रूफ फेदर है इनके इनके ऊपर जो फर है वो सब इस तेल की वजह से, इस कच्चे तेल की वजह से बेकार हो जाता है। और बेकार होने की वजह से, क्योंकि यहाँ पर अब क्या होता है, इनको हाइपोथर्मिया हो जाएगा। हाइपोथर्मिया में इनकी जो बॉडी टेम्परेचर है वो तेज़ी से कम होने लगेगा, क्योंकि पहले तो इनका जो पूरा ऊपर बॉडी के ऊपर फर है वो वाटर प्रूफिंग था, पानी का इतना इम्पैक्ट पड़ नहीं रहा था। अब यहाँ पर क्या हुआ, ऑयल अगर इनके ऊपर लग चुका है तो उसकी वजह से अब यहाँ पर थोड़ा सा इनका जो फर वगैरह है वो ख़राब हो चुका है, जिसकी वजह से इनका जो टेम्परेचर है वो कम होता हुआ चले जाएगा, जिसकी वजह से इनकी जान जा सकती है। फिर एक और इम्पैक्ट पड़ता है टॉक्सिक। अब क्या है, क्योंकि बहुत सारा जो ऑयल है, ये जो तेल है, ये कहीं ना कहीं हमारे एनिमल्स को अफेक्ट करेगा, उसके साथ साथ दोस्तों उनके रिप्रोडक्टिव रेट को भी अफेक्ट करेगा, इससे उनकी जो संख्या है वो ख़त्म हो सकती है। इतना ही नहीं, इससे मैंग्रोव्स को भी एक बहुत बड़ा खतरा हो सकता है। मैंग्रोव्स जो कि बेसिकली आपको देखने को मिलेगा पानी के अंदर ये वाले जो पेड़ हैं ये प्रेजेंट होते हैं, अगर इसमें ऑयल स्पिल हो जाए तो इस ऑयल स्पिल की वजह से इसकी जड़ें सारी खराब हो जाएंगी और यहाँ पर ये जो पेड़ है वो नष्ट हो जाएगा। तो ये इंपैक्ट है एनवायरमेंटल इंपैक्ट। एनवायरमेंटल इंपैक्ट के साथ साथ इसके इकोनॉमिक इंपैक्ट्स भी देखने को मिलते हैं। इकोनॉमिक इंपैक्ट में सबसे पहला आता है टूरिज्म। अब मान लो कहीं बीच पर लोग घूमने जाया करते थे और उसी बीच पर ऑयल स्पिल हो चुका है, तो क्या लोग वहाँ पर जाएंगे? नहीं जाएंगे। टूरिज्म के ऊपर सीधा सीधा यहाँ पे असर पड़ेगा, जिससे उस पर्टिकुलर एरिया की इकॉनमी डाउन हो जाएगी। यह है पहला इकोनॉमिक इंपैक्ट। सेकंड यहाँ पर इंपैक्ट है पावर प्लांट्स। जो पावर प्लांट्स होते हैं या दूसरा और इंपॉर्टेंट चीज़ें दोस्तों, वो भी यहाँ पर डिपेंड करते हैं सी वाटर के ऊपर। अब मान लो यहाँ पे कहीं पर पास में पावर प्लांट है और वो पावर प्लांट समुद्र का पानी इस्तेमाल कर रहा था, अब समुद्र में फैल गया तेल, तो क्या वो पानी पावर प्लांट यूज़ कर सकता है? नहीं कर सकता। तो इससे दोस्तों हमें पावर प्लांट्स भी स्विच ऑफ करने पड़ेंगे, वो भी कहीं ना कहीं उसका अफेक्ट होते हुए नजर आएंगे। फिर एक और इम्पैक्ट है फिशिंग। तो ज़्यादातर जो ऑयल स्पिल है वो तेज़ी से यहाँ पे हमको जब देखने को मिलता है, जब यहाँ पर तेल इस तरीके से फैल जाता है, ये आप केस देख रहे हो, यहाँ पर इस जहाज़ में कोई एक्सीडेंट हुआ जिसकी वजह से ये तेल फैल गया, तो इससे क्या होगा, इस एरिया की जो मछलियाँ वगैरह हैं वो ख़त्म हो जाएंगी। समझ गए। अब सवाल यह है कि इसका सोल्यूशन क्या हो सकता है, इसका उपाय क्या है। पहला है बायो रेमेडिएशन। आपने सुना होगा ये नाम। बायो रेमेडिएशन में हम एक बैक्टीरिया का यूज़ करते हैं। वो जो बैक्टीरिया है वो इस ऑयल स्पिल में छोड़ दिया जाएगा समुद्र के अंदर में, और ये जो बैक्टीरिया है वो क्या करेगा, बायो रेमेडिएशन के माध्यम से ये जो ऑयल स्पिल है इसको साफ करने लगेगा, इसको क्लीन कर देगा जितना भी ये तेल है, ठीक है। तो एक स्पेसिफिक बैक्टीरिया होता है जो कि बायो रेमेडिएशन में यूज़ किया जाता है, ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में। और जब बात करते हैं बैक्टीरिया की तो वो कौन सा बैक्टीरिया हो सकता है, तो ये अलग अलग नाम दिए गए हैं। पेरापर ल्यूसीडेबेका, उसके बाद साइक्लोक्लास्टिकस, उसके बाद ओलिस्पेरिया, देन यहाँ पर है थैलासोलिटस, देन है यहाँ पर जोंगशेनिया। तो इस प्रकार के बैक्टीरिया हैं दोस्तों जो कि कहीं ना कहीं हमारे इस तेल को रिमूव कर सकते हैं।
दूसरा जो यहाँ पर एक सोल्यूशन है वो है कंटेनमेंट बूम, फ्लोटिंग बैरियर। ये आप देख पा रहे हो समुद्र को दो हिस्सों में बांट दिया, यानी तैरता हुआ यहाँ पर एक बाउंड्री है, तैरता हुआ एक बॉर्डर है वो यहाँ पर बना दिया गया है। और ये तैरता हुआ बॉर्डर ऐसा होता है जो इधर के पानी को इधर नहीं जाने देगा। आप देख पाओगे ये पानी इधर है, ये पानी इधर है, इधर का पानी ना इधर जाएगा ना इधर का पानी इधर जाएगा। तो जिस भी एरिया में तेल तेल फैल जाता है, ऑयल स्पिल हो जाता है, तो उस एरिया में ये कंटेनमेंट बूम यानी कि जो फ्लोटिंग बैरियर है लगा दिया जा सकता है। और इसको लगाने से जो तेल है वो एक ही जगह पर सीमित होगा, फिर धीरे धीरे यहाँ पर उस ऑयल को रिमूव कर सकते हैं, या फिर ऑयल का जो ये स्प्रेडिंग है इसको रोका जा सकता है पूरे एरिया में अफेक्ट होने से। समझ गए? तो ये यहाँ पर एक और तरीका है। फिर आता है स्किमर। स्किमर एक और सोल्यूशन है। स्किमर बेसिकली कुछ डिवाइसेस होते हैं जिसका इस्तेमाल करते हैं हम, और इन डिवाइस से क्या होता है ये आप देख पाओगे, ये जो पानी के अंदर तेल है वो तेल खींचा जा रहा है पानी में से, तो वो सब इस डिवाइस के माध्यम से हो सकता है। फिर आता है सॉर्बेंट। सॉर्बेंट में आपका स्ट्रॉ, वॉल्केनिक ऐश या फिर पॉलिस्टर से, जो पॉलिस्टर प्लास्टिक होती है उसकी कुछ शेविंग्स, ये कुछ चीज़ें हैं दोस्तों, ये ना तेल को एकदम सोखना स्टार्ट कर देती हैं, तो इनका भी यूज़ कर सकते हैं हम इस समुद्र से तेल को सोखने के लिए। तो ऑयल स्पिल में ये भी एक सबसे बढ़िया चीज़ है, सबसे बढ़िया सोल्यूशन। नहीं तो फिर अगर ये सब सोल्यूशन आपसे नहीं हो पा रहे हैं तो एक लास्ट सोल्यूशन है डिस्पर्सिंग एजेंट्स। कुछ केमिकल्स ऐसे आते हैं जिनके अंदर में आ, कह सकते हो सर्फेक्टेंट्स प्रेजेंट होता है, या एक ऐसा कंपाउंड होता है वो जो कि हमारे लिक्विड सब्सटेंस को छोटे छोटे भागों में तोड़ देता है। जैसे अगर हमने ये केमिकल डाल दिया जहाँ पर ऑयल फैला हुआ है, तो जब केमिकल डालेंगे तो वो जो ऑयल है वो छोटे छोटे ड्रॉपलेट्स में टूट जाएगा और टूटने के बाद में वो नेचुरल तरीके से ख़त्म हो जाएगा, सी में पूरा घुल के ख़त्म हो जाएगा। तो एक तरीका यहाँ पर यह भी हो सकता है। तो ये सारे के सारे यहाँ पर इसका सोल्यूशन है। I hope दोस्तों आपको अच्छे से क्लियर हो चुका है। नाउ आपके दिमाग में एक सवाल भी आएगा, क्या हमारे पास में कोई इस ऑयल स्पिल से संबंधित कानून वगैरह है? नहीं, तो आज के समय पर ऐसा कोई भी जो लॉ है वो हमारे सामने प्रेजेंट नहीं है फिलहाल। फिर भी यहाँ पे अगर हम लोग बात करेंगे तो एक एनवायरमेंटल डैमेज को लेकर बात करती है इंडिया के पास में एक है national oil spill disaster contingency plan of 1966, जो कि इस 1996 जो कि इस प्रकार के सिचुएशंस को हैंडल करता है। तो जो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट है इसको मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने 1996 में जारी किया था और लास्ट बार इसको 2006 में अपडेट किया गया, उसके बाद इसके ऊपर इतना कोई ज़्यादा फोकस किया नहीं जाता। हाँ, अगर जब बात करते हैं इंटरनेशनल लेवल की तो 2015 में भारत ने जो एक पर्टिकुलर कह सकते हो कि कन्वेंशन है, international convention on civil liability for bunker oil pollution damage 2001, तो इस वाले कन्वेंशन को हम लोगों ने एक अप्रूवल दे रखा है। समझ गए? तो ये बातें ध्यान में रखनी है। ऑयल स्पिल को लेकर बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, बहुत सारे एस्पेक्ट्स आपको यहाँ पे जानने को मिले हैं। अब आप देखो इसका इंपॉर्टेंस कितना ज़्यादा है। UPSC ने मेंस में अब की बार इस साल की बात कर रहा हूँ 2023 के मेंस में क्वेश्चन था। क्वेश्चन ये था, what is oil pollution.
What are its impact on the marine ecosystem? In what way is oil pollution particularly harmful for a country like India? तेल प्रदूषण क्या है, समुद्री परिस्थिति, परिस्थिति, पारिस्थितिक तंत्र पर इसके प्रभाव क्या हैं, भारत जैसे देश के लिए तेल प्रदूषण किस तरह से विशेष रूप से हानिकारक है, ऐसा यहाँ पे सवाल पूछा गया। डेढ़ सौ शब्दों में आंसर आपने लिखना है। चाहो तो आप इस क्वेश्चन का आंसर लिख सकते हो। वैसे आगे मैं अभी एक एडिटोरियल भी डिस्कस करूंगा, वहाँ पे तो मैं आपको मेंस का क्वेश्चन दूंगा। हर रोज़ एक मेंस का क्वेश्चन दिया ही जाता है आपको, है ना। चलिए आगे आते हैं। इस वाले आर्टिकल को थोड़ा सा रुक कर डिस्कस करेंगे। आज के हमारे न्यूज़पेपर में टेक्स्ट एंड कॉन्टेक्स्ट पेज पर प्रेजेंट है, जहां पर पोस्ट ऑफिस बिल 2023 के बारे में डिस्कशन किया गया है। खैर अब इतनी बात कर लिए, चलो डिस्कस कर ही लेते हैं। आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर 12 पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है, जिसको जीएस पेपर नंबर 2 पॉलिटी के साथ में लिंक किया जाएगा। तो दोस्तों पोस्ट ऑफिस डाकघर के बारे में सबने सुना है, जहाँ से चिट्ठी वगैरह पोस्ट की जाती है और भी बहुत सारे यहाँ पर काम किए जाते हैं। तो ये जो पोस्ट ऑफिस हैं, इसको लेकर एक नया बिल आया है जिसका नाम है पोस्ट ऑफिस बिल 2023। और लाना ज़रूरी भी था क्योंकि इससे पहले जो हमारे पास में पोस्ट ऑफिस को रेगुलेट करने वाला कानून है वो बहुत ही ज़्यादा पुराना है दोस्तों। मैं अगर बताऊं तो वो कानून है Indian post office act of 1898, अंग्रेज़ों के ज़माने का वो कानून है। तो इसी वाले एक्ट को हटा दिया गया है, इस वाले एक्ट को रिपील करके इसकी जगह नया बिल आया गया है पोस्ट ऑफिस बिल 2023, जिस वजह से यहाँ पर ये न्यूज़ में आया है। तो क्या है ये पोस्ट ऑफिस बिल, एक एक करके बहुत डिटेल से डिस्कशन करेंगे, क्योंकि दोस्तों बात यह है कि 18 दिसंबर को हमारे पार्लियामेंट ने पोस्ट ऑफिस बिल 2023 को पास कर दिया है, जिस वजह से यह न्यूज़ में है। ठीक है, चलिए अब इस बिल के प्रोविजंस क्या हैं ये आपसे पूछे जा सकते हैं। सबसे पहले समझते ही हैं कि इस बिल का मेन मकसद क्या है, एम क्या है। तो इस बिल का मेन एम क्या है कि जो भी यहाँ पर लॉ है, हमारा पुराना वाला जो यहाँ पर पोस्ट ऑफिस वाला लॉ था बेसिकली, उसमें यहाँ पर सुधार करना, चेंजेस करना। अब चेंजेस क्या करना, उसको हटाकर हम नया ही बिल लेकर आ रहे हैं, जिसमें पहले के कंपैरिजन में बहुत सारी सर्विसेज को और इंक्लूड किया गया है। पहले, पहले वाला एक्ट जो है वो बात करता था कि केवल और केवल आप चिट्ठी पोस्ट कर सकते हो यहाँ से, भारतीय डाक से, ठीक है, ऐसे डाकघर से। लेकिन अब यहाँ पर क्या है कि इस नए वाले बिल ने बहुत सारी और भी सर्विसेज को ऐड कर दिया। चिट्ठी के साथ साथ आप बहुत सारी और भी सर्विसेज को हैंडल कर सकते हो इस इंडियन पोस्ट के माध्यम से। और इस बिल का जो सेकंड प्रोविजन है वो थोड़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंटरसेप्शन ऑफ शिपमेंट। अब ये क्या है? तो दोस्तों यहाँ पे जो सेक्शन 9 है इसके तहत हमारी सेंटर को, ठीक है, यहाँ पर एक अथॉरिटी मिल जाती है। और यहाँ पे ये अथॉरिटी ये है कि जो डाकघर है इनके ऑफिसर्स को और ज़्यादा पावर देना। इनके ऑफिसर्स को ये पावर मिल चुकी है कि मान लो कोई सामान आप इधर से उधर डाकघर के माध्यम से भेजना चाहते हो, उसको पोस्ट करना चाहते हो, तो जब पोस्ट करते हो अगर किसी को शक है कि वो सामान कहीं ना कहीं हमारे स्टेट सिक्योरिटी के लिए खतरा है, हमारे देश या दूसरे देशों के साथ में जो संबंध है इसके लिए बहुत बड़ा खतरा है, पब्लिक ऑर्डर के लिए खतरा है, इमरजेंसी के लिए खतरा है, पब्लिक सेफ्टी के लिए इशू है, अगर ऐसा कोई चीज़ लगता है तो दोस्तों उसको वहीं पर ओपन किया जा सकता है, उस आइटम को कस्टडी में रखा जा सकता है। ये सेकंड चीज़ है इस प्रोविजन के अंदर में। थर्ड चीज़ है, it also permits post officers to transfer postal items to custom authorities. कहने का मतलब यहाँ पर यह है कि मान लो अगर यहाँ पर जो पोस्ट ऑफिसर है, क्योंकि वही तो यहाँ पे इसको पास करते हैं तब जाके आपका जो ट्रांसफ़र है वो पहुँचता है सब जगह पर, ठीक है, जो भी आपने कोरियर किया है, ठीक है, जो भी आपने पोस्ट किया है बेसिकली। तो सपोज यहाँ पे बोला जा रहा है कि कोई ऐसा शिपमेंट आया, कोई ऐसा सामान आया जिसके ऊपर बहुत ही ज़्यादा शक लग रहा है, यार इसमें कुछ ऐसा आइटम है जो कि खतरनाक हो सकता है, तो दोस्तों यहाँ पे कहीं ना कहीं पोस्ट ऑफिसर्स के पास में पावर है कि वो उस आइटम को सीधा कस्टम अथॉरिटीज़ के पास में भेज सकें उसके तहकीकात के लिए, समझ गए। फिर एक और प्रोविजन यहाँ पर आता है, एग्जेम्पशंस फ्रॉम लायबिलिटी सेक्शन 10। अब ये क्या है, यहाँ पे जो पोस्ट ऑफिस है पहले इसके ऊपर जिम्मेदारी हुआ करती थी कि मान लो यहाँ पर डिलीवरी कहीं और डाल दी, किसी और चिट्ठी की थी, किसी और, किसी और का सामान था, किसी और का आइटम था, कहीं और डाल दिया गया, या देरी हो गई है, या सर्विसेज के दौरान थोड़ा डैमेज हो चुका है, तो इसका खतरा पहले केवल और केवल वो ऑफिसर के ऊपर आया करता था। तो दोस्तों अब यहाँ पे पोस्ट ऑफिस और उनके ऑफिसर्स को इससे बाहर निकाल दिया गया है, उनके ऊपर ये जिम्मेदारी नहीं है। कोई अगर लॉस हो चुका है किसी आइटम का, वो पहुंचा नहीं है टाइम पर, या मिस डिलीवरी हुई है, देरी हो चुकी है, डैमेज हुआ है, तो ये सारी चीज़ें की जिम्मेदार ना ही पोस्ट ऑफिस होगा ना ही उसके ऑफिसर्स होंगे। फिर एक और प्रोविजन ऐड किया गया है, ऑफेंसेस एंड पेनल्टीज। जो मेजोरिटी ऑफ ऑफेंसेस और पेनल्टीज हुआ करती थी पुराने वाले कानून में, उनको खत्म कर दिया गया है, ज़्यादातर पेनल्टीज को दोस्तों हटा दिया गया है। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे जो करंट बिल है, आज के समय का जो नया वाले बिल की बात करें 2023 वाले बिल की, इसने जो 1898 वाला कानून था इसके सेक्शन 4 को भी खत्म कर दिया है, जो कि हमारे केंद्र को, सेंटर को मेन पावर दिया करता था कि वो सारे लेटर्स को ट्रांसपोर्ट कर सकें एक जगह से दूसरी जगह पर पोस्ट के माध्यम से। तो सेंटर के पास में जो एक्सक्लूसिव प्रिविलेज, जो एक्स्ट्रा बेनिफिट्स मिला करते थे, वो चीज़ें हट गई हैं। फिर 2023 जो बिल है ये पहली बार कहीं ना कहीं प्राइवेट कोरियर सर्विसेज को रेगुलेट करने की बात करता है। तो प्राइवेट कोरियर जो सर्विसेज काम करती हैं, अलग-अलग कंपनियां हैं, वो भी कहीं ना कहीं दोस्तों अब कह सकते हो कि इस, आ, किसके अंडर आ सकती हैं, इस बिल के अंदर में कवर की जा सकती हैं। साथ ही साथ में यहाँ पर बोला जा रहा है, एक लास्ट प्रोविजन यह है कि इस बिल के तहत जो डायरेक्टर जनरल होंगे पोस्टल सर्विस के, उनके पास में जो पावर्स हैं वो बढ़ा दी गई हैं। ठीक है, केवल पोस्टल ऑपरेशंस का ही काम नहीं होगा, केवल पोस्ट करने का ही काम नहीं होगा, उसके अलावा उनके पास में कुछ और भी पावर्स होंगी, समझ गए। तो ये बात आपने ध्यान में रखनी है। तो ये था हमारा पोस्ट ऑफिस बिल जिसको लेकर डिस्कशन हो रहा है। ये लंबा चौड़ा आर्टिकल पढ़ने की कोई आवश्यकता है नहीं, सारी बेसिक चीज़ें मैंने यहीं पर आपको समझा दी हैं आपके नोट्स के फॉर्म में।
चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल पेज नंबर 16 पर प्रेजेंट है, इसको हम जीएस पेपर नंबर 2 हेल्थ से जोड़ेंगे। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने प्री क्वालिफाई कर दी है एक मलेरिया वैक्सीन को जो कि सीरम इंस्टीट्यूट के तहत तैयार की गई है। तो डब्ल्यू एच ओ ने थर्सडे में कह सकते हो ऐड कर दिया है R twenty one matrix M malaria vaccine को। ठीक है, तो अभी देखो हमारे पास में एक और वैक्सीन थी, अब ये दूसरी वैक्सीन है जिसको यहाँ पर प्री क्वालिफाई के तौर पर अप्रूव किया गया। ये vaccine Serum Institute of India ने तैयार की है। ठीक है, अक्टूबर 2023 में डब्ल्यू एच ओ ने ऑलरेडी रिकमेंड कर दिया था कि जो यहाँ पर मलेरिया को रोकने के लिए हमें यहाँ पर कहीं ना कहीं जो स्टेप्स है वो उठाने होंगे। जो आर ट्वेंटी वन वैक्सीन है दोस्तों, ये दूसरी वैक्सीन है जिस दूसरी वैक्सीन है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने अप्रूव किया है, ध्यान रखना। ठीक है, दूसरी वैक्सीन है जिसको डब्ल्यू एच ओ ने प्री क्वालिफाई किया है ना, उसके ट्रायल्स वगैरह होंगे ताकि यहाँ पर जो बच्चे हैं स्पेशली उनको बचाया जा सके इस मलेरिया से। तो आर ट्वेंटी वन वैक्सीन ध्यान रखना सेकेंड मलेरिया वैक्सीन है जिसको डब्ल्यू एच ओ की साइड से प्री क्वालिफाई कर दिया गया है, क्योंकि मलेरिया को लेकर कोई प्रॉपर वैक्सीन हमारे पास में नहीं थी, लेकिन अब है, तो जिस वजह से ये न्यूज़ में आर्टिकल्स छपे हैं। क्योंकि प्रॉब्लम ये इतनी बड़ी हो चुकी है, बोला जा रहा है कि साल 2022 में लगभग 249 मिलियन मलेरिया के केसेस पूरे दुनिया में देखने को मिले और लगभग 6,08,000 मलेरिया से होने वाली मृत्यु यहाँ पर देखने को मिली पिचासी देशों में। तो ये बुरे हालात 2022 में थे। इस वजह से मलेरिया को कंट्रोल करने के लिए हमें वैक्सीन्स की बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है। नाउ बात करते हैं अब यहाँ पर एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव से, तो डायरेक्टली पहले आपके मलेरिया के बारे में पता होना चाहिए और साथ ही साथ में इसके बारे में कुछ स्पेसिफिक डेटा पता होना चाहिए जो कि आप prelims as well as mains दोनों में यूज़ कर सको। तो मलेरिया एक जानलेवा बीमारी है जो कि होती है एक प्लास्मोडियम पैरासाइट की वजह से। एक ऐसा पैरासाइट जो कि इंसानों में यहाँ पर ट्रांसमिट होता है और इंसानों में कौन फैलाता है? मच्छर फैलाता है। मच्छर की वजह से तो मलेरिया फैलता है। और वो मच्छर कौन सा है? एक फीमेल मॉस्क्यूटो है जिसका नाम है एनोफिलीज मॉस्क्यूटो, इसकी वजह से बीमारी फैलती है। मलेरिया बहुत ही ज़्यादा कॉमन माना जाता है ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन्स में, यानी कि जो हमारे अफ्रीकन कॉन्टिनेंट, अफ्रीकन कंट्रीज़ हैं, साउथ ईस्ट एशिया है, साउथ अमेरिका है, जिसमें साउथ ईस्ट एशिया में इंडिया भी आ गया है ना, तो यहाँ सभी जगह पर आपको ये ज़्यादातर देखने को मिलेगा। और मैं आपको बता दूं जो ये मलेरिया है दोस्तों, ये ना कहीं ना कहीं इसके पीछे का मेन रीज़न क्या है? प्लास्मोडियम फैल्कीपैरम। ये मेन रिस्पॉन्सिबल है ज़्यादातर मृत्यु के लिए। इसका एक दूसरा प्लास्मोडियम भी है, प्लास्मोडियम वाइवेक्स, ये ज़्यादातर बीमारी फैलाता है मलेरिया की, लेकिन ज़्यादातर खतरनाक वाला कौन सा है? प्लास्मोडियम फैल्कीपैरम। अब बात आती है अगर किसी को मलेरिया हो जाए तो उसके सिम्टम्स यानी लक्षण क्या दिखाई पड़ते हैं। तो अगर एक बार मलेरिया बॉडी में घुस गया तो इससे कहीं ना कहीं दोस्तों बहुत तेज़ बुखार, शरीर ठंडा पड़ना, कांपना, सर में दर्द होना, मांसपेशियों में दर्द होना, थकान होना, ये हमको नजर आता है। ज़्यादातर केसेस में मलेरिया जो है ये एक इंसान के ऑर्गन फेलियर तक क्रिएट कर सकता है, उसके अंग फेल हो सकते हैं, कोमा में जा सकता है, इंसान की मृत्यु तक हो सकती है।
नाउ फाइनली बात करते हैं वैक्सीन की। तो अभी तक कोई भी ऐसी मलेरियन वैक्सीन हमको देखने को नहीं मिली थी जो 75% से बढ़िया काम कर सके, लेकिन अब जो डब्ल्यू एच ओ है उसने बढ़िया तरीके से काम किया है। पहला मलेरिया वैक्सीन जिसको आर टी एस एस नाम है, ये यहाँ पर बेसिकली यूज़ की गई और आज के समय पर ये जो वैक्सीन है वो हमारे पास में अवेलेबल है, जिनका एफिशिएंसी रेट थोड़ा सा इंप्रूव हो चुका है। इस वैक्सीन को यहाँ पर डेवलप किया है एक कोलैबोरेटिव एफर्ट के माध्यम से ग्लैक्सोस्मिथक्लाइन बिल और मेलिंडा गेट्स फाउंडेशन ने मिलकर इसको तैयार किया है। इवन इंडिया के अंदर भारत बायोटेक ने भी यहाँ पर कह सकते हो लाइसेंस दे दिया है इस वैक्सीन को मैन्युफैक्चर करने के लिए, ठीक है। और साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पर बोला जा रहा है कि ये जो वैक्सीन आज के समय पर देखने को मिल रही है इसका डेवलपमेंट तेजी से किया गया है। इसको आर ट्वेंटी वन के नाम से जान रहे हैं। अभी भी यहाँ पर एक ऐसी वैक्सीन, जैसे मैंने बोला ना आर ट्वेंटी वन की बात कर रहे थे, ये, ये जिसकी बात कर रहे हैं हम लोग, ये सेकंड वैक्सीन है जिसको अप्रूवल मिल चुका है। तो अभी पहले ये थोड़ा पहले का कंटेंट है जहां पर अप्रूवल का वेट कर रहे थे, now finally pre qualified approval यहां पर मिल चुका है। इसको मैन्युफैक्चर किया गया है सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया के माध्यम से, तो भारत के लिए गर्व की बात है। बात ही भारत, अब इंडिया के एफर्ट्स के बारे में बात करेंगे तो भारत ने कई सारे प्रकार के एफर्ट्स उठाए इस प्रकार की बीमारी को खत्म करने के लिए। For example national vector borne disease control programme, तो ये एक अम्ब्रेला प्रोग्राम है जिसका मेन मकसद है कि केवल जो मच्छर से फैलने वाली बीमारी मलेरिया ही नहीं, मच्छरों से फैलने वाली और बाकी सारी बीमारियों से भी लड़ा जा सके, जैसे malaria, Japanese encephalitis, dengue, chikungunya, kala azar और लिम्फेटिक फाइलेरियासिस। देन उसके बाद में भारत का एक और एफर्ट है, वो है नेशनल मलेरिया कंट्रोल प्रोग्राम। इसको 1953 में लॉन्च किया गया था और कहीं ना कहीं यहाँ पर इसके तीन मेन एक्टिविटीज़ हैं, ये आप लोग यहाँ पर देख पाओगे, ज़्यादा कुछ इसमें घुसने की ज़रूरत नहीं है। फिर कुछ और इनिशिएटिव्स भी हैं, कुछ और प्रोग्राम्स भी हैं। For example national framework for malaria elimination 2016 to 2030, ऐसे यहाँ पर high burden to high impact initiative, then malaria elimination research alliance India, ठीक है। ये तो पर्टिकुलर बॉडी है जिसको आईसीएमआर ने एस्टेब्लिश किया था। तो ये सारे के सारे स्टेप्स यहाँ पर उठाए गए हैं। फिलहाल के लिए इतनी बात ध्यान रखनी है कौन सा मॉस्क्यूटो है और कौन सा यहाँ पर कह सकते हो कि स्टेटस क्या है इसका, कि कितने लोग यहाँ पर जान जा रही है स्पेशली इसकी वजह से। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल भी एग्जामिनेशन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर 16 पर प्रेजेंट है। इसको हम जीएस पेपर 3 एनवायरनमेंट के पॉइंट ऑफ व्यू से जोड़ेंगे। क्या बात की जा रही है, अरुणाचल प्रदेश के अंदर में एक नेशनल पार्क है जिसका नाम है नमदफा नेशनल पार्क, और नमदफा नेशनल पार्क में एक स्क्वायरल पाई गई है, एक फ्लाइंग स्क्वायरल, उड़ने वाली गिलहरी। ये गिलहरी पहले पाया जाती थी, ठीक है। आखिरी बार इस गिलहरी को देखा गया था 1921 में, 1981 में। तो नमदफा फ्लाइंग स्क्वायरल इसका नाम है। साइंटिफिक नेम क्या है इसका, बिस्वो माइपेटरस बिस्वासी।
तो इसके बारे में डिस्क्राइब किया गया था 1981 में। उस समय पर एक सिंगल इस प्रकार की स्क्वायरल फाउंड की गई थी नमदफा टाइगर रिजर्व के अंदर अरुणाचल प्रदेश में। तो दोस्तों अभी क्या है, इसके ऊपर रिसर्च की गई है और बोला जा रहा है 42 साल से यहाँ पर यह मिसिंग है नमदफा फ्लाइंग स्क्वायरल, जो कि अभी न्यूज़ में है। ठीक है, तो एक नॉक्टर्नल फ्लाइंग स्क्वायरल है दोस्तों, ये ध्यान रखना, अरुणाचल प्रदेश के अंदर में यहाँ पर ये पाई जाती है, जिस जो कि यहाँ पर पहले देखी भी गई थी, जिसके ऊपर रिसर्च किया गया है। रिसर्च करने के बाद में जो सारी टीम है इन्होंने मिलकर यहाँ पे जो इन्फॉर्मेशन है वो निकाली है कि बिल्कुल पहले तो इनका एक फ़ोटो लिया गया था, फ़ोटो लेने के बाद में कई सारे जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने यहाँ पर इसको काफ़ी लंबे समय तक देखा और कई महीनों बाद यहाँ पर उसको एनालिसिस करने के बाद पता चलता है कि नहीं नहीं ये तो फ्लाइंग स्क्वायरल है यार, उड़ने वाली यहाँ पर गिलहरी है जो कि नमदफा नेशनल पार्क में पाई जाती है। ठीक है, ध्यान रखना इसके बारे में, जो कि अभी चर्चा में है। क्लियर हो गया। तो असम के अंदर एक पूरी टीम थी जिन्होंने अप्रैल 2022 में इसको खोजा था, देखा था, फिर उसके बाद में इसका कुछ डेटा कलेक्ट किया, उसके बाद पता लगा कि हाँ फ्लाइंग स्क्वायरल है। समझ गए। आगे आता हूँ मैं। तो दोस्तों यहाँ पे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो है नमदफा नेशनल पार्क। ये इतना इंपॉर्टेंट है कि UPSC ने दो बार यहाँ से प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा हुआ है। ठीक है, तो अगर आपने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को एनालाइज किया हुआ है, आपको सिलेबस का अच्छे से मालूम है, ठीक है, तो आप हर एक आर्टिकल को पता लगा सकते हो कि यहाँ ये आर्टिकल इंपॉर्टेंट है और क्यों इंपॉर्टेंट है, क्या पढ़ना है मुझे। ठीक है, तो वो सारी चीज़ें मैं आपके लिए करने की कोशिश कर रहा हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी न्यूज़पेपर वो निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, कई लोग कहते हैं यार बहुत जल्दी लिया हो है ना, सुबह छः बजे अपलोड कर दो, तो यार ये काम नहीं हो पाता। अगर आप यहाँ पर आर्टिकल पढ़ लोगे तो मैं आर्टिकल केवल पेस्ट करके एकदम पढ़ के यहाँ पे बता के निकल सकता हूँ। ठीक है, तब तो काम हो जाएगा जल्दी। लेकिन फिर उसके पीछे का ये फिर ये बैकग्राउंड डेटा और जहाँ से क्वेश्चन बनने हैं, दो दो तीन तीन क्वेश्चन पूछे हुए हैं, वो रह जाएगा ना फिर। तो यार हमेशा आप कह सकते हो कि क्वांटिटी मत देखा करो कि यार बहुत सारे आर्टिकल डिस्कस करो, ये करो, क्वालिटी भी तो एक चीज़ होती है ना। अब ऐसा नहीं क्वांटिटी में डिस्कस कर दिया, इंपॉर्टेंट है नहीं है, सही तरीके से डिस्कशन हो रहा है नहीं हो रहा है। अब फिलहाल ये डिस्कस किया तो यहाँ से कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ मिल रही है ना, जो आपके सिलेबस के लिए इंपॉर्टेंट है, आपको दिख रहा है, हाँ क्वेश्चन बन रहे हैं, सिलेबस में भी हिस्सा है। ठीक है, तो इसमें से परेशान मत हुआ करो यार, थोड़ा सा वीडियो, मुझे पता है वीडियो डिले हो रहा है, लेकिन आप विश्वास नहीं मानोगे, ये जो कंटेंट आपके सामने स्क्रीन पर चल रहा है इसको रेडी करने में चार चार पाँच पाँच घंटे लग जाते हैं यार। ठीक है, हाथ दुख जाते हैं उसके बाद जाके। पहले ऐसा नहीं हुआ करता था, पहले पूरा पैटर्न चेंज था। ठीक है, पहले इतना टाइम नहीं लगा करता था, अब थोड़ा सा ज़्यादा टाइम लग रहा है। फिर उसके बाद अब क्या होता है, पहले वीडियो एक्सपोर्ट करने में दिक्कत नहीं आती थी, अभी वीडियो एक्सपोर्ट करने में थोड़ा समय लग जाता है, फिर एक्सपोर्ट करने के बाद जब अपलोड करो तो प्रोसेसिंग में रुक जाता है। तो यार थोड़ा सा यहाँ पर ये टेक्निकल इशू भी है, मतलब इशू क्या है कह लो, ये जब आप ऐसा रिकॉर्ड करते हो सिस्टम से जब वीडियो रिकॉर्ड करते हो तो ऐसा यहाँ पर फॉलो पैटर्न को फॉलो करना पड़ता है। I hope आप लोग मेरी बात को समझ रहे होंगे।
चलो फिलहाल के लिए डिस्कशन पर आते हैं। नमदफा नेशनल पार्क, नमदफा जो नाम पड़ा है एक नदी से पड़ा है, ठीक है, एक रिवर यहाँ पर इस पार्क में ओरिजिनेट होती है और वो जाकर नाउदेंग रिवर से जाकर मिल जाती है। नाउदेंग नदी जो कि एक ट्रिब्यूटरी है हमारी ब्रह्मपुत्रा नदी की, ठीक है, ये बात ध्यान में रखनी है। अब नमदफा पता चल गया तो एक नमदफा रिवर का नाम है जो इस पार्क से ओरिजिनेट होती है, बाद में वो मिलती है दूसरी नदी में, वो दूसरी नदी जाकर ब्रह्मपुत्रा की मिल जाती है, ब्रह्मपुत्रा ट्रिब्यूटरी है वो, ब्रह्मपुत्रा की सहायक नदी है वो, ठीक है। आगे आते हैं। बाकी नमदफा नेशनल पार्क का क्लाइमेट क्या है, वहाँ पे सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट आपको देखने को मिलेगा, और केवल सब ट्रॉपिकल नहीं, ट्रॉपिकल क्लाइमेट भी है। सब मतलब एक तो हो गया हमारा ट्रॉपिक वाला रीजन, जहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन के बीच वाला रीजन है वो ट्रॉपिकल रीजन हो गया, उससे ऊपर सब ट्रॉपिकल वाला रीजन हो गया, तो वो वाला क्लाइमेट भी थोड़ा आता है, सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट भी थोड़ा आता है, तो दोनों क्लाइमेट्स आपको यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। माउंटेनियस रीजन भी है थोड़ा सा, वो भी आपको ये देखने को मिल जाता है, वैलीज आपको देखने को मिल जाती हैं, घाटियाँ वगैरह देखने को मिल जाती हैं वहाँ पर, ठीक है। तो क्लाइमेट कैसा है वो मैंने आपको बताया। बाकी लोकेशन की बात करेंगे तो very very important, Namdapha national park कौन से राज्य में है? अरुणाचल प्रदेश में है। अरुणाचल प्रदेश ये रहा वो राज्य, हमारा नॉर्थ ईस्ट इंडियन स्टेट है जो कि कई सारे स्टेट्स के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है। सबसे पहले असम के साथ में, दूसरा नागालैंड के साथ में, और इंटरनेशनल बाउंड्री भूटान के साथ में, चाइना के साथ में और पीछे म्यांमार के साथ में को ये शेयर करता है, ठीक है, क्लियर। अब दोस्तों यहाँ पे ये जो लोकेशन देखने को मिलती है नमदफा नेशनल पार्क की, वो है India Myanmar China trijunction point पर, ठीक है। भारत, चाइना, म्यांमार तीनों का एक ऐसा पॉइंट यहाँ पर देखने को मिलता है, स्पेशली ये वाला पॉइंट। ये अरुणाचल प्रदेश का मैप हो गया, जूम करके ये सेकंड नंबर पर आपको नमदफा नेशनल पार्क नजर आएगा। चाइना, म्यांमार और इंडिया तीनों का यहाँ पर एक जंक्शन पॉइंट है जहाँ पे ये स्थित है। ये जो पार्क है ये कौन से हिल में स्थित है? तो दोस्तों मिशमी जो हिल्स है, मिशमी हिल्स के अंदर में यहाँ पर ये लोकेटेड है। और बोला जाता है हमारे भारत का चौथा सबसे बड़ा नेशनल पार्क है। सबसे पहला सबसे बड़ा national park Hemis national park है लद्दाख में, दूसरा है डेजर्ट नेशनल पार्क राजस्थान में, तीसरा है गंगोत्री नेशनल पार्क उत्तराखंड में, चौथा सबसे बड़ा नेशनल पार्क हमारा नमदफा नेशनल पार्क है। फिर बात आती है इसके लीगल स्टेटस की। इसको as a national park establish किया गया था 1983 में, फिर बाद में इसको एक टाइगर रिजर्व डिक्लेयर किया गया सेम ईयर 1983 में ही। दोस्तों ये जो नेशनल पार्क है ये हमारी यूनेस्को वर्ल्ड हेरिटेज साइट की टेंटेटिव लिस्ट के अंदर में रखा गया है। फिर बात करते हैं बायोडाइवर्सिटी की। इस एरिया में हजारों से ज़्यादा पेड़ पौधों की प्रजातियां, हजारों से ज़्यादा यहाँ पर अलग अलग एनिमल्स की स्पीशीज पाई जाती हैं। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट आपने जो ध्यान में रखना है वो है फ्लाइंग स्क्वायरल। इसको लेकर डिस्कशन होता है और ये मैंने न्यूज़पेपर में से भी आपको पढ़ाया है। तो ये नमदफा नेशनल पार्क बहुत फेमस है, critically endangered Namdapha flying squirrel की वजह से उड़ने वाली गिलहरी यहाँ पर स्पॉट की जाती है। आखिरी बार 1981 में स्पॉट की गई थी, देखी गई थी। प्लस यहाँ पे हुलॉक गिबॉन भी देखने को मिलते हैं। ये इकलौती एप की स्पीशी है जो कि इंडिया में पाई जाती है और केवल और केवल इस वाले नेशनल पार्क में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, मार्क कर लेना दोनों चीज़ों को, लिख लेना, लेकिन आपने याद रखना है इन दोनों चीज़ों को। इतना जोर दिया जा रहा है तो ऑब्वियसली बात है, इंपॉर्टेंस है ये।
फिर बात आती है इसके वेजिटेशन की, तो वेजिटेशन इतना ध्यान में रखने की आवश्यकता है नहीं। अब दोस्तों अरुणाचल प्रदेश में नमदफा नेशनल पार्क के अलावा भी दूसरे प्रोटेक्टेड एरियाज हैं, जैसे पक्का वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, सॉरी पक्के वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, Mouling national park, Kamlang wildlife sanctuary, Itanagar wildlife sanctuary और eagle nest wildlife sanctuary. ठीक है, आगे आते हैं। अब देखो UPSC का क्वेश्चन क्या था। क्वेश्चन ये था 2015 का। क्वेश्चन में पूछा गया which one of the following national park, नीचे दिए गए ऑप्शन में से कौन सा नेशनल पार्क है जिसका क्लाइमेट ट्रॉपिकल से सब ट्रॉपिकल भी देखने को मिल जाता है। तो अभी हमने डिस्कस किया था ट्रॉपिकल सब ट्रॉपिकल क्लाइमेट यहाँ का है, कहाँ का, नमदफा नेशनल पार्क का। तो ये आप देखो यहीं से डायरेक्टली क्वेश्चन पूछा गया। फिर यहाँ पर एक और सवाल था UPSC का 2013 का क्वेश्चन, यहाँ पर पेयर बना के दे दिए गए और पूछा गया है बताओ कौन सा पेयर करेक्टली मैच है। थर्ड वाला देखो नमदफा नेशनल पार्क के बारे में पूछा गया है, क्या नमदफा नेशनल पार्क डफला हिल्स में है? नहीं, नमदफा नेशनल पार्क मिशमी हिल्स में है। अभी आपको मिशमी हिल्स के बारे में पढ़ाया था। तो ये दोनों का मैच बैठ नहीं रहा है, थर्ड वाला गलत है। सेकंड वाला भी मैच नहीं बैठ रहा है, ये भी गलत है। पहला वाला सही है, नोकरेक बायोस्फीयर रिजर्व, हाँ बिल्कुल ये गारो हिल्स में है। तो option number one only is the correct answer. Clear? चलिए आगे आते हैं ना, फाइनली आते हैं Editorial Discussion पे। अभी हमारे कुछ और शॉर्ट न्यूज आर्टिकल्स भी हैं The Hindu के, वो मैं आगे डिस्कस करूंगा, उसमें कुछ ज़्यादा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन नहीं है, इस वजह से उसको लास्ट में लिया है। पहले ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को हमने पकड़ लिया है। ठीक है, तो इस एडिटोरियल में बात की जा रही है इंडिया के इथेनॉल कॉनेंड्रम के बारे में। तो ये भारत का इथेनॉल को लेकर पूरा इशू क्या है, इथेनॉल क्या है, किस एस्पेक्ट में हम लेकर चल रहे हैं, भारत को क्या दिक्कतें फेस करने को मिल रही हैं और उन दिक्कतों से हम कैसे निपट सकते हैं, हर एक चीज़ को यहाँ पे कवर किया गया है। बहुत ही ज़्यादा शानदार आर्टिकल, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आर्टिकल, अच्छे से सुनना। दो बार प्रीलिम्स में और कई बार मेंस में क्वेश्चन पूछा जा चुका है और आगे भी पॉसिबिलिटी है कि बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। आज का डिस्कशन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। फिर बात करते हैं कॉन्टेक्स्ट की। तो कॉन्टेक्स्ट में कि यहाँ पे न्यूज़ क्यों है, क्यों इस एडिटोरियल को राइटर ने लिखा है। बोला जा रहा है कि अभी कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज 28 की मीटिंग होती है दुबई में, हजार सॉरी सौ से ज़्यादा देश वहाँ पर प्रेजेंट थे, जिन सब ने मिलकर यहाँ पे टारगेट रखे कि भैया 2030 तक हम अपनी रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी को तीन गुना बढ़ा देंगे। रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी यानी कि जो सोलर के माध्यम से एनर्जी आ रही है, विंड के माध्यम से एनर्जी आ रही है, इसको हम ज़्यादा एक्सपैंड करेंगे रादर देन कोल को जलाना। कोयले को जलाकर जो एनर्जी आ रही है उसका कम यूज़ करेंगे, पोल्यूशन कम करेंगे, कहने का मतलब है सिंपल सा। और इसमें पोल्यूशन कम करना है तो एक सबसे बड़ा फैक्टर कम करना होगा, क्योंकि दोस्तों प्रदूषण के पीछे एक मेन रीज़न है ट्रांसपोर्टेशन। गाड़ी मोटर जो चल रही हैं उससे भी बहुत ज़्यादा प्रदूषण होता है। तो अगर हमने इस वाले एरिया को कंट्रोल कर लिया, मान लो बहुत सारा जो हमने पोल्यूशन उसको कंट्रोल कर लिया, और वो कैसे कंट्रोल होगा? वो हमें पेट्रोल को जलने से रोकना होगा। पेट्रोल अगर आप यूज़ करोगे तो ऑब्वियस सी बात है प्रदूषण होगा, डीजल यूज़ करोगे वो जलेगा गाड़ी में, उससे भी पोल्यूशन होगा। तो इसका बढ़िया ऑप्शन है इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल। आप पेट्रोल ज़्यादा इस्तेमाल मत करो, पेट्रोल थोड़ा सा लो, उसमें थोड़ा सा इथेनॉल मिला दो, अब यहाँ पर चलाओ इसे, तो इससे पोल्यूशन कंट्रोल होगा, ख़त्म तो नहीं होगा लेकिन कंट्रोल होगा।
तो दोस्तों इंडिया ने यही वाला कॉन्सेप्ट अपनाया है, इथेनॉल ब्लेंडेड पेट्रोल, और इसमें हम लोगों ने काफ़ी ज़्यादा तेज़ी से एक कह सकते हो सक्सेस को हासिल किया है। 2013-14 के अंदर हमने पेट्रोल में 1.6% इथेनॉल मिला लिया था। 2022-23 में यही इथेनॉल 11.8% मिल चुका है। हमारा टारगेट है कि 2025 तक हम इस इस इथेनॉल को पेट्रोल के अंदर 20% तक मिलाएं। मान लो 100% पेट्रोल है तो इसमें से 100% नहीं 80% पेट्रोल होगा और 20% इथेनॉल होगा। और ये इथेनॉल हम अपने देश में बनाएंगे। कैसे बनेगा? गन्ने से बनेगा इथेनॉल, ठीक है, गन्ने से बनता है, प्लस जो मेज़ है, कॉर्न है, है ना, जो मक्का है बेसिकली, उससे भी इथेनॉल बनता है। तो इथेनॉल इन चीज़ों से बन सकता है, ग्रेन से बन सकता है, और इससे हम अपने टारगेट्स को पूरा कर सकते हैं। होता क्या है कि हाल ही में नाफेड नाम का एक बॉडी है जिसका फुल फॉर्म है National Agricultural Cooperative Marketing Federation of India, और सेकंड बॉडी है NCCF, that is National Cooperative Consumers Federation of India. ये जो नाफेड और एनसीसीएफ है, ये दोनों बॉडीज ने मिलकर हाल ही में अप्रूवल दिया है कि हम क्या करेंगे, हम इस मक्के को, कॉर्न को परचेज करेंगे, खरीदेंगे, ताकि उस मक्के को खरीद कर इथेनॉल बनाने वाली फैक्ट्री में उसको सप्लाई किया जा सके, जिससे इथेनॉल का ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो, क्योंकि जितना ज़्यादा इथेनॉल उतना ज़्यादा हम पेट्रोल में ब्लेंड कर सकते हैं उसको। हालांकि यहाँ पर इतना आसान नहीं होगा जितना हम कह रहे हैं। इसमें बहुत सारे चैलेंजेस भी हैं हमारी अर्थव्यवस्था के लिए। वो चैलेंजेस क्या हैं वो भी डिस्कस करेंगे, लेकिन उससे पहले जान लेते हैं इथेनॉल है क्या। तो दोस्तों इथेनॉल एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जो कि बहुत ही क्लियर है, कलरलेस लिक्विड है, फ्लेमेबल है, एकदम जलाओगे जल जाएगा, और इसके अपने आप में बहुत सारे कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। और इथेनॉल का यूज़ करते हैं हम, जो अल्कोहलिक बेवरेजेस होती हैं, शराब वगैरह, उसको बनाने के लिए भी यूज़ किया जाता है, ठीक है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात, इथेनॉल बन कैसे रहा है? ये बन रहा है शुगर से, ठीक है, और वो कहाँ से आ रही है? गन्ने से आ रही है। अब तो गन्ने की बजाय मक्के से भी यहाँ पर इथेनॉल बनाया जा रहा है। इसके यूजेस की बात करेंगे, इथेनॉल अगर बन जाए तो कहाँ पे इस्तेमाल कर सकते हैं इस लिक्विड का? बेवरेजेस में। इथेनॉल बेसिकली एक प्रकार का अल्कोहल है जो शराब वाली जो ड्रिंक्स है उसमें पाया जाता है। इसको कंज्यूम किया जाता है अलग अलग फॉर्म में, बियर में होता है, वाइन में होता है, स्पिरिट्स के अंदर भी ये प्रेजेंट होता है। फिर बात करेंगे फ्यूल की, तो इथेनॉल को हम एज अ बायोफ्यूल भी इस्तेमाल कर सकते हैं। कैसे भाई? इस इथेनॉल को सीधा हमारे पेट्रोल के साथ मिला दो और इथेनॉल ब्लेंडेड तेल मिल गया हमको, अब वो वाला तेल जलाओ, उससे पॉल्यूशन कम होगा, क्योंकि अब तेल भी कम है, क्योंकि इथेनॉल अगर केवल जलाओगे तो वहां से प्रदूषण नहीं होता है। इतना ही नहीं दोस्तों, इस इथेनॉल का यूज हम कर सकते हैं एज अ इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट। इसकी एबिलिटी इस इथेनॉल की कि ये पूरी तरह से घुल सकता है, तो इसलिए इसका यूज किया जाता है अलग अलग मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज में, फॉर एग्जांपल फार्मास्यूटिकल, परफ्यूम्स की इंडस्ट्री में या दूसरे प्रोडक्ट्स की इंडस्ट्री में।
इतना ही नहीं, इसका मेडिकल और लैबोरेटरी यूज़ भी है। इथेनॉल का यूज़ किया जाता है एंटीसेप्टिक के अंदर में, डिसइनफेक्टेंट के तौर पर, मेडिकल और लैबोरेटरीज के अंदर में एज अ प्रिजर्वेटिव यूज़ किया जाता है किसी चीज़ को लंबे समय तक बचाने के लिए। फिर बात आती है केमिकल फीड स्टॉक की, तो इसका यूज़ हम कई सारे केमिकल्स को प्रोड्यूस करने के लिए भी करते हैं। अब आज के समय पर क्या कर रहे हैं, इसी इथेनॉल का, इसी लिक्विड का यूज़ कर रहे हैं हम इथेनॉल ब्लेंडेड प्रोग्राम के अंदर में। ये एक ऐसा प्रोग्राम है जो कि हमारी भारत सरकार लेकर आई थी, जिनका मेन पर्पस था कि पेट्रोल के अंदर में इथेनॉल को मिलाया जाए, थोड़ा पेट्रोल थोड़ा इथेनॉल। इससे पूरा 100% पेट्रोल नहीं चलेगा, इस वजह से पोल्यूशन भी कम होगा। तो इस प्रोग्राम का मेन मकसद केवल पोल्यूशन कम करना नहीं था, इससे बड़ा मेन मकसद ये था कि क्योंकि आज भारत ज़्यादातर डिपेंडेंट है अरेबियन कंट्रीज़ के ऊपर में, अरब कंट्रीज़ के ऊपर में तेल को परचेज करने के लेकर, तो हम बहुत सारा कच्चा तेल परचेज करते हैं दुनिया भर से। तो यहाँ पर भी थोड़ा सा हमें रिलीफ मिलेगा क्योंकि हम अपने कच्चे तेल में या पेट्रोल में इथेनॉल मिला रहे होंगे, तो हमें ज़्यादा कच्चा तेल खरीदने की ज़रूरत नहीं है। हमारे डिमांड के हिसाब से कम खरीदेंगे और उसमें इथेनॉल मिलाएंगे फिर चलाएंगे। तो इससे जो यहाँ पर फ्यूल्स का इम्पोर्ट है वो रिड्यूस हो जाएगा अलग अलग देशों से, हम अपने देश में पैसा बचा सकेंगे, अपनी देश की इंडस्ट्री को ग्रो कर सकेंगे। तो ये जो टारगेट है हमारा 10% इथेनॉल ब्लेंडिंग का, वो तो हमने अचीव कर लिया। अब हमारा टारगेट है कि 2025 तक हम इसमें 20% इथेनॉल को ब्लेंड करें, तेल में 20% इथेनॉल को मिलाया जाए। ये हमारा मेन टारगेट है, समझ गए। और इसके लिए अलग अलग पॉलिसीज भी स्टार्ट की गई। नेशनल पॉलिसी ऑन बायोफ्यूल्स, इसका टारगेट था 2026 तक 20% इथेनॉल को ब्लेंड कर देना। तो इथेनॉल ज़्यादातर बन रहा है किससे? शुगर इंडस्ट्री से ही बन रहा है, शुगर इंडस्ट्री के जो बाय प्रोडक्ट्स हैं उनसे। फॉर एग्जाम्पल जैसे मोलासेस, गन्ने के बाद यहाँ पे जो मोलासेस बचता है गन्ने में से जो निकलता है, कुछ और रॉ मटेरियल हो गए, गन्ने का जूस, शुगर, शुगर सिरप, या फिर जो कुछ जो हमारे अनाज होते हैं, टूटे फूटे अनाज हो गए, इनसे भी इथेनॉल बनाया जा सकता है। सरकार आज के समय पर कई सारे स्टेप्स उठा रही है जिसके तहत वो यहाँ पर इथेनॉल को और ज़्यादा बेहतर करने की कोशिश कर रहे हैं। जो अलग अलग सरकारी पॉलिसीज़ या नीतियाँ हैं, वहाँ पर मेन मकसद है इथेनॉल को सप्लाई किया जाए और आने वाले समय पर इथेनॉल का ज़्यादा से ज़्यादा यूज़ बढ़ा दिया जाए, समझ गए। और ये आप देख पाओगे एक ज़माना था 2013-14 के अंदर यहाँ पर इथेनॉल का यूज़ बहुत कम था। इथेनॉल को हम केवल 1% ब्लेंड कर रहे थे पेट्रोल में, और पिछले 8 सालों में 6 गुना ज़्यादा तेज़ी से रफ्तार हमारी बढ़ी है। अब हम 2021-22 में अपने पेट्रोल में 10% इथेनॉल मिला रहे हैं लगभग। सवाल यह है कि अगर हम इथेनॉल कच्चे तेल में, सॉरी फ्यूल्स में मिलाते हैं, पेट्रोल में अगर इथेनॉल मिलाते हैं तो इसका इंपॉर्टेंस क्या है, इसका फ़ायदा क्या नज़र आएगा? सबसे पहला फ़ायदा होगा reducing fossil fuel dependence. India का जो इंपोर्ट है, जैसे मैं आपको बता ही चुका हूं, वो इंपोर्ट कम होगा अलग अलग देशों से। जो हम पहले 100% तेल मंगा रहे थे, अब 100 नहीं 80% मंगाएंगे, क्योंकि 20% इथेनॉल मिलाएंगे, समझ गए। दूसरा इंपॉर्टेंस क्या है, प्रोटेक्टिंग द एनवायरनमेंट. भाई जब पूरा 100% तेल जलेगा ज़्यादा पोल्यूशन होगा, उसमें इथेनॉल मिला देंगे तो पोल्यूशन कम होगा। हम लोग अपने जो टारगेट्स है क्लाइमेट चेंज को लेकर वो अचीव कर सकेंगे।
इवन एक स्टडी का कहना यह भी है, एक Indian Institute of Science study आई थी, वहां पे कहना है अगर आप इथेनॉल को पेट्रोल से मिला दोगे तो उससे जो कार्बन मोनोक्साइड एक्सपेंशन एमिशंस हैं, जो कार्बन मोनोक्साइड यहाँ पर बहुत तेज़ी से एमिट हो रहा है वो 30 से 50% कम हो सकता है। हाइड्रोकार्बन एमिशंस भी 20% से कम हो सकते हैं, यानी पोल्यूशन ओवरऑल कम होता हुआ नजर आएगा। फिर बात आती है सपोर्टिंग फार्मर्स की। सबसे बड़ा इंपॉर्टेंस ये भी, अगर हम इथेनॉल का ज़्यादा यूज़ करते हैं तो हमारे किसानों को सपोर्ट मिलेगा भाई, क्योंकि इथेनॉल में हमें गन्ना चाहिए होगा, मक्का चाहिए होगा, तो इनकी डिमांड बढ़ेगी। इससे क्या होगा, फार्मर्स की जो इनकम है वो बढ़ेगी। समझ गए। फिर एक और यहाँ पर फायदा है एनहेंसिंग एनर्जी सिक्योरिटी। इथेनॉल दोस्तों यहाँ पर एक हमारे घर की ही सोर्स ऑफ एनर्जी है। अब इससे क्या होगा, हम अलग-अलग बाहर से जो एनर्जी परचेज कर रहे हैं उसके ऊपर निर्भरता खत्म हो जाएगी। इथेनॉल का ही यूज़ करके इंडिया सेल्फ रिलायंट बन सकता है एक बड़े एस्पेक्ट में। फिर बात आती है generating economic benefits. Ethanol blending कहीं ना कहीं हमारी इथेनॉल इंडस्ट्री को आगे ग्रो करेगा, नई नौकरियां आएंगी, इन्वेस्टमेंट आएगा, नए आविष्कार होंगे, इंडिया और तेजी से डेवलप करेगा। इथेनॉल ब्लेंडिंग हमारे देश में हर साल चार बिलियन डॉलर, आप इमेजिन करो तीस हजार करोड़ रुपया बच सकता है हर साल अगर हम इस इथेनॉल को मिलाएं तो। ये बहुत बड़ा अमाउंट है। फिर बात आती है कि जब ऐसा है तो कर क्यों नहीं लेते हम लोग। दोस्तों करना इतना आसान नहीं है, बोलना जितना आसान है। अब क्यों? क्योंकि यहां पर इस इथेनॉल ब्लेंडिंग में कुछ दिक्कतें हैं, कुछ लिमिटेशंस हैं सामने हमारे। सबसे पहली लिमिटेशन है feed stock availability and cost. जो इथेनॉल का प्रोडक्शन है, क्या इसको इतना आसानी से बना सकते हैं? नहीं भाई, यहां पर ज्यादा मात्रा में बायोमास चाहिए होगा, ज्यादा गन्ना, ज्यादा मक्का, ये सारे मटेरियल्स चाहिए होंगे। फिर इससे क्या होगा, इससे हमारे फूड के साथ में कॉम्प्रोमाइज होगा। और ऐसा नहीं है गन्ना हमेशा इतना अवेलेबल होता है, कभी कम होता है कभी ज़्यादा होता है। सीजन के ऊपर, वेदर के ऊपर ये चीज़ें डिपेंड करती हैं। मान लो जिस साल कम हो गया उस साल क्या होगा, इथेनॉल कम प्रोड्यूस होगा, तब तो यहाँ पर हमारे देश में प्रॉब्लम्स क्रिएट हो जाएंगी ना। तो पहला लिमिटेशन ये है। सेकंड है कॉन्फ्लिक्ट विद फूड सिक्योरिटी। हमारे देश में ऑलरेडी काफ़ी सारी जगह पर आपको हंगर देखने को मिलेगा, भुखमरी देखने को मिलेगी। तो अगर हम ऐसे मक्कों का इथेनॉल प्रोडक्शन पर यूज़ करेंगे तो डायरेक्टली फूड सिक्योरिटी के साथ में कॉन्फ्लिक्ट क्रिएट होगा। शुगर केन में भी यहाँ पे हम इथेनॉल प्रोड्यूस कर रहे हैं अलग अलग चीज़ों से, तो कॉर्न का केवल मक्के का इस्तेमाल कर रहे हैं हम इथेनॉल में, तो इससे फूड के साथ कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है दोस्तों। इससे जो हमारा अनाज है वो लोगों तक ना जाकर केवल फ्यूल में जा रहा है, कच्चे तेल में जा रहा है, तो ये गलत हो जाएगा। फिर एक और लिमिटेशन है, वो है conversion efficiency and yield. Ethanol production के अंदर में जब आप प्रोड्यूस करते हो तो केवल प्रोडक्शन करने में ऐसा नहीं है कि गन्ना डालो उधर से सीधा इथेनॉल मिल जाएगा, नहीं, आपको कई सारे स्टेप से गुजरना पड़ता है। Pre treatment, hydrolysis, fermentation, distillation, ये सारे ट्रीटमेंट से गुजरना पड़ता है, उसके बाद जाके इथेनॉल मिलता है। समझ गए? तो ये कहीं ना कहीं यहाँ पर जो इसका ये कन्वर्जन एफिशिएंसी है दोस्तों, ये भी कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा असर डालती है। यहाँ पे आपको नई नई टेक्नोलॉजी चाहिए, बहुत सारी और भी एक प्रकार की कंडीशन चाहिए जिसमें आप इसको बना सको।
फिर बात आती है इंफ्रास्ट्रक्चर एंड डिस्ट्रीब्यूशन की। इथेनॉल का प्रोडक्शन को, इथेनॉल का अगर प्रोडक्शन करना है तो उसके लिए एक प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर होना ज़रूरी है, और जब बन जाएगा इथेनॉल तो उसको जगह जगह पर प्रॉपर डिस्ट्रीब्यूट करना भी ज़रूरी है, ट्रांसपोर्ट करना ज़रूरी है, स्टोर करने का प्रोसेस आपके पास में होना चाहिए, इधर उधर भेजने का प्रोसेस होना चाहिए। फॉर एग्जाम्पल इथेनॉल कोरोसिव है, अगर आप इसे पाइप वगैरह के माध्यम से भेजोगे तो पाइप के अंदर में जंक लग सकती है, पाइप डैमेज हो सकता है, टैंक्स में डैमेज हो सकते हैं। समझ गए ना? आगे आते हैं। फिर बात है व्हीकल कंपेटेबिलिटी एंड परफॉर्मेंस की। जो इथेनॉल प्रोडक्शन है यहाँ पर आपको क्या करना पड़ेगा, ये कहीं ना कहीं अगर मान लो जैसे कि व्हीकल है तो अपने हिसाब से व्हीकल चाहिए होगा। कहने का मतलब है अभी व्हीकल पेट्रोल पे चल रहा है तो व्हीकल ऐसा हो जो कम इथेनॉल में बढ़िया चल सके। तो यहाँ पे हमें अपने इंजन के अंदर में, फ्यूल सिस्टम के अंदर में, एमिशन कंट्रोल डिवाइसेस के अंदर में नए नए मॉडिफिकेशंस करने होंगे, क्योंकि इथेनॉल की लो एनर्जी डेंसिटी होती है। इसका मतलब यह है कि आपको बहुत ज़्यादा इथेनॉल डलवाना होगा, उसके बाद गाड़ी थोड़ा सा चलेगी, क्योंकि ज़्यादा इथेनॉल कम एनर्जी प्रोड्यूस करेगा। तो उसके हिसाब से हमें अपने गाड़ियों में मॉडिफिकेशन करवाने की ज़रूरत रहेगी। तो एट द लास्ट राइटर बोलते हैं कि चलो हमने प्रॉब्लम भी डिस्कस कर ली, क्या मुद्दा है वो भी डिस्कस कर लिया। ना फाइनली इन्होंने बोला है कि कुछ कदम हैं जो हम ले सकते हैं जिससे हम इथेनॉल प्रोग्राम को थोड़ा बूस्ट कर सकें। सबसे पहला कदम, डाइवर्सिफाई फीड स्टॉक। हमें ज़्यादा से ज़्यादा जो नॉन फूड सोर्सेस हैं, ऐसा ना हो कि केवल जो खाना है, अनाज है, उससे इथेनॉल बनाए, इससे खाने की कमी हो सकती है। तो इसके बजाय जो नॉन फूड सोर्सेस हैं, cellulosic biomass, waste paper, agriculture से निकला वाला कचरा, इन सब का यूज़ किया जा सकता है दोस्तों इथेनॉल को प्रोड्यूस करने में। सेकंड, सपोर्ट टू जी और थ्री जी बायोफ्यूल्स। आपको इन्वेस्ट करना होगा रिसर्च और डेवलपमेंट में, जो सेकंड और थर्ड जनरेशन का इथेनॉल प्रोडक्शन टेक्नोलॉजीज है इसके ऊपर काम करना होगा, क्योंकि ये टेक्नोलॉजीज बिना मतलब जो खाने वाली चीज़ें हैं उसको छोड़कर दूसरी चीज़ों से इस इथेनॉल को प्रोड्यूस कर सकती हैं। फिर है एक्सपैंड प्रोडक्शन कैपेसिटी। हमें यहाँ पर नए नए इथेनॉल डिस्टिलरीज बनानी होंगी, टेक्नोलॉजीज को एडवांस करना होगा, फाइनेंशियल असिस्टेंस की ज़रूरत है। फिर एक और यहाँ पर काम है वो है प्रमोट रीजनल प्रोडक्शन। हमें फोकस करना होगा डिस्टिलरीज को बनाएं ऐसी जगह पर जहां से प्रॉपरली जो फ्यूल है वो ट्रांसपोर्ट हो सके, ट्रांसपोर्टेशन का खर्चा कम आए और सभी लोगों तक पहुंचाया जा सके। ये सही बात है। फिर कुछ और कदम उठा सकते हैं पॉलिसी और मार्केट मैकेनिज्म के पर्सपेक्टिव से। पहला है रेज ब्लेंडिंग मैंडेट। हमें धीरे धीरे यहाँ पर जो इथेनॉल की ब्लेंडिंग है पेट्रोल में इसको इंक्रीज करना होगा। टारगेट अभी हमारा 20% तक वाला अचीव नहीं हुआ है तो उसको जल्द से जल्द 2025 तक अचीव करना होगा, फिर इस टारगेट को और बढ़ाना होगा आगे। फिर बात आती है लॉन्ग टर्म कॉन्ट्रैक्ट्स की, तो हमें एक फिक्स प्राइस कॉन्ट्रैक्ट भी ऑफर करने होंगे ऑयल मार्केटिंग कंपनीज को, ताकि यहाँ पर एक स्टेबल इन्वेस्टमेंट हो सके इथेनॉल के अंदर में, तो उनके साथ कॉन्ट्रैक्ट करने होंगे। बाकी यहाँ पर हम रिसर्च और डेवलपमेंट को सपोर्ट कर सकते हैं। हमें रिसर्च के अंदर में इन्वेस्टमेंट करना होगा ताकि जो ब्लेंडिंग रेशियो है वो कितना होना चाहिए उसके ऊपर नई नई रिसर्च करना, ज़्यादा से ज़्यादा ब्लेंडिंग को आगे बढ़ाने के लिए इंजन कंपेटेबिलिटी इशू के ऊपर काम करना, तो ये काम करना भी ज़रूरी है।
फिर बात आती है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की, तो हमें अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को इम्प्रूव करना होगा। भाई इथेनॉल बन जाए तो उसका स्टोरेज को लेकर हमें इन्वेस्टमेंट करना होगा, ट्रांसपोर्टेशन के ऊपर इन्वेस्टमेंट करना होगा। जो व्हीकल्स हैं, ऑटोमोबाइल सेक्टर है, वहाँ पर नए नए प्रकार के इंजन्स डेवलप करने होंगे, नई टेक्नोलॉजी के ऊपर काम करना होगा, जिससे जो इंजन है वो बढ़िया तरीके से कंपेटेबल हो हमारे इथेनॉल के साथ में। फिर बात आती है क्वालिटी कंट्रोल की, तो यहाँ पे हमें कुछ क्वालिटी स्टैंडर्ड्स, कुछ यहाँ पे रूल्स एंड रेगुलेशंस लेके आने होंगे इथेनॉल प्रोडक्शन को लेकर, जिससे यहाँ पर प्रॉपर तरीके से काम हो सके। नाउ फाइनली दोस्तों, यहाँ पे आता है आज का हमारा मेंस का क्वेश्चन। तो आज का मेंस का क्वेश्चन इसी आर्टिकल के ऊपर बेस्ड है। क्वेश्चन बोलता है discuss the significance of India's ethanol blending programme in achieving energy security. Energy security तक पहुंचने के लिए भारत का इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम का क्या इंपॉर्टेंस है, क्या महत्व है, वो डिस्कस करना है। साथ ही साथ में इथेनॉल ब्लेंडिंग प्रोग्राम का इंपॉर्टेंस फॉसिल फ्यूल के ऊपर डिपेंडेंसी कम करने में, एनवायरनमेंट के ऊपर जो इम्पैक्ट पड़ रहा है उसको कम करने में कितना ज़्यादा मददगार हो सकता है इथेनॉल ब्लेंडिंग, वो आपने समझाना है। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखना है। एक बार मैं हिंदी में रीड कर देता हूं ताकि हिंदी माध्यम वाले एस्पिरेंट भी इसको अच्छे से पढ़कर एक बढ़िया सा आंसर लिख सकें। क्वेश्चन बोलता है ऊर्जा सुरक्षा प्राप्त करने, जीवाश्म ईंधन निर्भरता को कम करने और पर्यावरणीय प्रभाव को कम करने में भारत के इथेनॉल सम्मिश्रण कार्यक्रम के महत्व पर चर्चा करें। ढाई सौ शब्दों में आंसर लिखने के बाद में कहाँ पे सबमिट करना है, टेलीग्राम पर जाना, वहाँ पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education mains group. जैसे आप फुल फॉर्म लिखोगे मेरा टेलीग्राम चैनल मिलेगा, जहाँ पे ऑलरेडी 78,000 से ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। आप भी जुड़कर अपने आंसर को लेकर सबमिट कर सकते हो। अपने आंसर को लेकर जब आप सबमिट करोगे तो साथ ही साथ में एक छोटा सा काम और करना है, एटलीस्ट सभी लोगों को दो दो आंसर्स रिव्यू करने हैं, जिससे कि आप लोग क्या करोगे, चेक कर सकते हो कि भाई आपको कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिल रहे हैं तो आप उसको अपने नोट्स में इंक्लूड कर लो। सामने वाले के आंसर में अगर कोई मिस्टेक है तो आप उनको बता सकते हो कि यहाँ यहाँ पर इंप्रूवमेंट की आवश्यकता है। तो इस प्रकार से कोऑपरेटिव वे में वो पूरा ग्रुप काम कर रहा है। ना अब कुछ शॉर्ट न्यूज़ है, फटाफट उसको डिस्कस करते हैं। आज के न्यूज़पेपर में पेज नंबर सिक्स पर यह आर्टिकल प्रेजेंट है, जहां पर बात की जा रही है Bengaluru airport wins award at UNESCO's 2023 Prix Versailles. कहने का मतलब है बेंगलुरु का जो एयरपोर्ट है टी टू, ये जो एयरपोर्ट आपको देखने को मिलेगा टी टू नाम है इसका, यानी कि टर्मिनल इन गार्डन जो एयरपोर्ट है ये, इसका उद्घाटन हुआ था 11 नवंबर 2022 में। और इस एयरपोर्ट को दुनिया का मोस्ट ब्यूटीफुल एयरपोर्ट का अवार्ड मिला है। यह अवार्ड मिला है यूनेस्को की साइट से। तो बेंगलुरु एयरपोर्ट ने जीता है अवार्ड यूनेस्को 2023 का प्रिक्स वर्सलीज अवार्ड। ठीक है, ध्यान रखना। तो एक सबसे बेहतर कहीं ना कहीं आप कह सकते हो कि ये हमारा एयरपोर्ट है, दुनिया का मोस्ट ब्यूटीफुल अवार्ड है बेंगलुरु का टी टू अवार्ड। ठीक है, यानी कि terminal two of Kempegowda international airport जो कि बेंगलुरु के अंदर में है। समझ गए, ध्यान रखना इसके बारे में। डायरेक्टली वन एग्जामिनेशन में आपसे नाम पूछा जा सकता है कि भैया most world's most beautiful airport का अवार्ड जो मिला है उस एयरपोर्ट का नाम बताओ, तो वो है ये वाला एयरपोर्ट। आगे आते हैं। फिर एक और न्यूज़ आर्टिकल यह है कि भाई भारत ने अभी जो प्राइस बिड है 26 राफेल जेट्स के लिए उसको यहाँ पर रिसीव किया है।
अभी क्या है, फ्रांस जो है राफेल जेट्स के ऊपर बोली लगवा रहा है, इंडिया भी शामिल है। तीन सबमरीन्स यानी पनडुब्बियाँ जो है वो भी यहाँ पर अभी फ्रांस दे रहा है, उसमें भी यहाँ पर इंडिया शामिल है। तो बोला जा रहा है कि जो 26 रफाल है वो हमको परचेज कर लेने चाहिए, क्योंकि जो ये 26 जेट्स होंगे इससे एक गैप फिल हो जाएगा, क्योंकि हम भी इस प्रकार के जेट्स खुद बना रहे हैं अपने देश में, जिसका नाम है twin engine deck based fighter jet. लेकिन ये डेवलपमेंट पर है, इसके ऊपर काम चल रहा है, इसको सर्विस आने में समय लगेगा, इसको सर्विस में आने में। तो ये जो गैप है हमारा, इस गैप में हमें 26 जेट्स को लेके आना चाहिए इस गैप को फुलफिल करने के लिए। तो ये जो 26 रफाल जेट्स हैं इसको लेकर जो प्राइस बिड है फ्रांस से वो भारत ने परचेज कर ली है, सॉरी परचेज नहीं रिसीव कर ली है। देखते हैं आगे यहाँ पर क्या बोली लगती है इसके बाद। दूसरी चीज़ दोस्तों, यहाँ पे हम लोग एक पनडुब्बी भी, तीन सबमरीन्स भी यहाँ पर इसको लेकर जो बिड्स हैं वो भी हम लोगों ने यहाँ पर रिसीव की है, ठीक है। तो पनडुब्बियाँ भी हैं यहाँ पर, और ये पनडुब्बियाँ ज़रूरी भी हैं इंडियन नेवी की स्ट्रेंथ को इंप्रूव करने के लिए। खैर अभी इसके ऊपर नए नए अपडेट्स आने, बहुत सारे अपडेट्स आने बाकी हैं, थोड़ा सा वेट करो, बढ़िया अपडेट्स आपको मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे राफेल की जब बात की जा रही है तो राफेल जेट आपको ये नजर आएगा, जिसका टोटल वेट है 24.5 टन्स का, इसकी हाइट है 5.30 एम की। मतलब इतना ज़्यादा यहाँ पर आप इसको इतना गौर से मत देखो, बस खाली इसका जो स्पीड है उस पर ध्यान रखना। इसकी जो स्पीड है, टॉप स्पीड है, वो है 1.8 मार्क, यानी कि जो साउंड की स्पीड है उससे भी ज़्यादा, ठीक है। ये आपकी इसकी स्पीड देखने को मिल जाती है। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। बाकी आज के न्यूज़पेपर में छोटे छोटे और भी आर्टिकल्स प्रेजेंट हैं। भाई राज्यसभा ने टेलीकॉम बिल को पास कर दिया है, तो राज्यसभा ने टेलीकॉम जो बिल पास किया है, ये टेलीकॉम बिल में क्या है, कल के वीडियो में ऑलरेडी मैं डिस्कशन कर चुका हूँ, तो प्लीज़ कल वाला वीडियो ओपन करें। सबसे पहला ये आर्टिकल मैंने डिस्कस किया है, 10-15 मिनट में आपको टेलीकॉम बिल समझा दिया है। फिर नेक्स्ट आर्टिकल है, पार्लियामेंट ने क्लियर कर दिया आईपीसी सीआरपीसी एविडेंस एक्ट। भाई ये सारे जो पुराने वाले कानून है ये खत्म हो रहे हैं। इंडियन पीनल कोड 1860 का खत्म हो रहा है, कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर 1898 का खत्म हो रहा है, इंडियन एविडेंस एक्ट 1872 का ये भी खत्म हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये सारे के सारे अंग्रेजों के ज़माने के कानून हैं। तो राज्यसभा ने थर्सडे में यहाँ पर पास कर दिया है नए कानून। आईपीसी सीआरपीसी एविडेंस एक्ट की जगह होंगे हमारे पास में भारतीय न्याय संहिता बिल, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बिल, भारतीय साक्ष्य बिल आपको ये देखने को मिलेगा। ये तीनों बिल हैं जो कि यहाँ पर इनको रिप्लेस कर देंगे पुराने वाले लॉज को। अमित शाह जी का कहना है हमें जो यहाँ पर ब्रिटिश इम्प्रिंट्स हैं, अंग्रेज़ों के अभी भी यहाँ पर जो निशान उसको छोड़ने होंगे, उसको हटाने होंगे। उसको हटाने के पीछे का एक चीज़ यही है कि भाई इसको हटाया जाए। और हमारे पुराने वाले जो लॉज है इसको हटा के जो नए वाले लॉज हैं, ये नए वाले लॉज क्या बोलते हैं इसके बारे में जानना है तो प्लीज़ 12 अगस्त का वीडियो ओपन कीजिए। 12 अगस्त 2023 The Hindu by Deepak Yadav लिखना यूट्यूब पर वीडियो मिलेगा। थंबनेल भी इसी आर्टिकल के ऊपर लगा हुआ है। वीडियो ओपन करोगे, पहला ही आर्टिकल मैंने डिस्कस किया है जहां पर आपको डिटेल से समझाया गया है कि आखिरकार ये जो नए वाले बिल्स हैं वो क्या हैं और कैसे काम करते हैं। चलिए नौ आते हैं UPSC वाले प्रीलिम्स के क्वेश्चन पर। क्वेश्चन ये था भाई, नीचे चार एनर्जी क्रॉप्स हैं, इनमें से बताओ कौन सा क्रॉप है जिसको इथेनॉल के लिए यूज़ किया जा सकता है या इथेनॉल के लिए उगाया जाता है। तो सही उत्तर है मेज़, कॉर्न, मक्का, अभी हमने पढ़ा ही था, है ना, तो इस वजह से जानबूझकर ये क्वेश्चन आपको स्टार्टिंग में दिया गया। चलिए मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।